तब तब से मैंने सोच लिया था कि मुझे वही काम करना है जो मैं बता सकूँ, चिल्ला के, डांट के, हक से। जैसे पहाड़ चढ़ना ही हो गया वाली कि मेरे को ये करना है, मैं करूँगी, पर मेरे को शर्म नहीं आ रही बताने में। वो काम मैंने करने का ठान लिया था। सबने बोल दिया था इसको पढ़ने मत भेजो।
नमस्कार दोस्तों, डीप टॉक में आज आपका फिर से स्वागत है। आज मेरे पास बहुत ही ख़ास मेहमान है जिन्हें शायद आप जानते हो, शायद नहीं भी जानते हो, लेकिन इस टॉक के बाद आप जान जाओगे। और मैं सच्ची कह रहा हूँ, इस डीप टॉक में आप लाइफ के बारे में बहुत कुछ सीखना वाले हो। वो इसलिए कि मेरे पास हैं Megha Parmar, who is a mountaineer. ये एक ऐसी युवती हैं जिन्होंने मध्य प्रदेश की पहली युवती हैं, जस्ट फॉर द रिकॉर्ड्स, मैं the first girl from Madhya Pradesh who climb Mount Everest, and she has climbed, मतलब बहुत सारे पहाड़ इन्होंने चढ़े हैं। और हालांकि आप जो मेरा चैनल देख रहे हैं, I don't think सारे आप पहाड़ चढ़ने वाले हो, लेकिन मुझे लगता है कि ज़िंदगी में हम सबकी लाइफ में एक अपना एवरेस्ट होता है। आपका एवरेस्ट एक आईएएस का एग्ज़ाम हो सकता है, आईआईटी का एग्ज़ाम हो सकता है, एक नौकरी लेना हो सकता है, सिक्स पैक लाना हो सकता है, I don't know, पैसे बनाना हो सकता है, बिजनेस चलाना हो सकता है। हम सबकी लाइफ में एक एवरेस्ट है, मतलब एक बहुत ही मुश्किल काम। तो why not we learn from someone who has actually climbed Everest. So welcome Megha Parmar, बहुत बहुत स्वागत आपका डीप टॉक में। Thank you for coming.
Thank you sir.
पहाड़ियाँ चढ़ते हो आप? हाँ, कितने पहाड़ चढ़े हैं?
जी हाँ। सिक्स थाउजेंड मीटर के एट और फिर एट थाउजेंड मीटर के मतलब Mount Everest दो बार चढ़ा क्योंकि एक बार हुआ नहीं।
अच्छा, तो पहाड़ों के भी ऐसे वो होते हैं, छः हज़ार मीटर वाला, आठ हज़ार मीटर वाला, लार्ज एक्सेल ऐसे।
नो, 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 सर, Mount Everest से पहले आपको सिक्स थाउजेंड मीटर के माउंटेन सबमिट करने होते हैं कुछ, ताकि आपको पता चले कि आपकी बॉडी कैसे वर्क करती है। वो चढ़े, उसके बाद लगा कि हाँ Mount Everest चढ़ सकती हूँ। फिर
तो छः हज़ार मीटर के आपने आठ चढ़े हैं और आठ हज़ार मीटर एवरेस्ट तो आठ हज़ार आठ सौ कुछ है ना?
हाँ एवरेस्ट, हाँ आठ सौ अड़तालीस मीटर, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर।
हाँ हाँ,
तो पहली बार सबमिट नहीं हुआ, फिर उसको दूसरी बार किया, बट फिर फाइव कॉन्टिनेंट
ये बताएंगे, पूरी बातें करेंगे, घबराओ। आपने कितने चढ़े हैं अभी पहाड़? आप बचपन में भी चढ़ते हैं?
सकती, बट बहुत सारे चढ़े।
बहुत चढ़े हैं। चढ़, ये पहाड़ चढ़ने का मतलब आपको, we will get into the Everest की जर्नी, पर हम यहाँ गप्पे भी मार रहे हैं ना, तो मेरे को तो ऐसे गप्पे मारना बहुत अच्छा लगता है। पर मुझे बाबा जब आप छोटे थे तो ऐसे चढ़े जाते थे, छत पे चढ़ गए या ऐसे, मतलब ऊपर चढ़ने का शौक था आपको कुछ?
छत पे चढ़ने का, हाँ टंकी पे चढ़ने का, पेड़ पे चढ़ने का, क्योंकि गांव से हूँ तो पेड़ पे चढ़ने का, आम के पेड़ पे चढ़ने का, इन सब का चढ़ने का होड़ लगती थी, कौन जल्दी चढ़ के जल्दी तोड़ के लाएगा, ये सब तो था।
या टंकी पे? पेड़, आप चढ़ के आम के पेड़ पे चढ़ के आम तोड़ लेते थे? हम तो पत्थर मार के तोड़ते हैं।
हाँ हम तो हिलाते हैं, मतलब ऊपर चढ़ने के बाद उसको जोर जोर से डगाल को हिलाते हैं ताकि बहुत सारे आम गिर जाएं, तो ऐसा करना होता था।
हाँ, ठीक है, तो लेट्स टॉक अबाउट दैट. आपकी जर्नी भी बहुत इंटरेस्टिंग रही है, नॉट जस्ट एवरेस्ट की जर्नी, आपकी लाइफ की जर्नी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इंस्पायरिंग है, आ, लड़कों के लिए भी, लड़कियों के लिए भी, इसलिए I and specially for girls I guess, but also for boys. तो मैं चाहता हूँ कि सारे जो ये देख रहे हैं ज़रा ध्यान से सुनें कि कैसी लाइफ होती है, क्योंकि हम लोग कई बार बैठ के कंप्लेन कर रहे होते हैं कि यार ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा लाइफ में, अगर मेरे पास ये रिसोर्स होता, अगर मेरा और घर, बड़ा घर होता और मेरे पास पैसे होते तो मैं ये कर लेता, वो कर लेता। तो हम देखते हैं कि देखो क्या से क्या लोग कर लेते हैं। सो मेघा, हम रिवाइंड करते हैं आपकी लाइफ में, रिवाइंड बटन चालू है, ठीक है। और आप छोटे हो, एक अंधेरी रात है और वहाँ एक लड़की का जन्म हुआ, ठीक है। ये ऐसे फिल्मों में तो ऐसे दिखाते हैं, अब I don't know दिन में भी हुआ हो सकता है, रात में हुआ है, देखा।
रात में ही हुआ है। <laughs>
तो take me back to that day, मतलब वो, अ, लोगों को ज़रा बताओ कि आपका पहली बात तो जन्म एग्जैक्टली कहाँ हुआ और आप कौन सी जगह है, वो कैसा घर था, क्या था, ज़रा बताओ।
आ, बहुत अंदर मतलब बीच में बीच में बीच में जाना होगा क्योंकि भारत का सेंटर हो गया मध्य प्रदेश।
हाँ।
मध्य प्रदेश का सेंटर हो गया मेरा ज़िला सीहोर। सीहोर में मेरा गांव आता है भोजनगर। भोजनगर में अब
तो कौन सा शहर पास है वहाँ?
सीहोर,
सीहोर। और सीहोर के पास कौन सा शहर है? और भोपाल।
भोपाल।
सो भोपाल से कितनी दूर है आपका गांव?
भोपाल से मुझे फोर्टी फाइव मिनट मिनट लग जाता है आने में,
तो तीस चालीस किलोमीटर है। ठीक है, तो वहाँ एक गांव है और वहाँ, हाँ,
इतना ही है। वहाँ दाई के हाथों जन्म हुआ है मेरा, घर पे।
दाई घर पे, कोई हॉस्पिटल नहीं, कोई नर्स नहीं, दाई एक होती है वो।
नर्स नहीं होती है, पुराने टाइम में जो होते थे वही, तो उन्हीं के हाथों जन्म हुआ और अंधेरी रात में हुआ, जैसे आ, आप तो लेखक है तो वैसे करते, तो वैसे अंधेरे रात में हुआ।
हाँ, अंधेरे रात में हुआ। हाँ। और आपके पापा मम्मी क्या करते थे, मम्मी क्या करते थे?
पापा खेती करते हैं मेरे, किसान है, और अभी भी किसान, तब भी किसान है।
किसान थे। अभी भी किसान।
और हमारे यहाँ क्या होता है, लड़की होती है तो ऐसा होता है कि बहुत सारी लड़कियाँ आती गई हैं मुझसे पहले, जैसे छः बुआएँ हुई, बड़े पापा मंझले पापा की तीन लड़कियाँ, फिर लड़का। तो जैसे मैं हुई थी तब भी ऐसा लगा था अरे अब तो तीन चार लड़की होगी फिर लड़का होगा।
अरे
तो पापा को ऐसा बोला था सबने कि दामोदर की भी किस्मत फूट गई, अब कहीं अभी तीन चार छोरी होने होएगी तब छोरो होएगो।
ये कौन सी भाषा है बाय द वे?
मालवा, मालवी की, हम लोग मालवी बोलते हैं, तो वही हुआ था।
ओके। हाँ। तो मतलब ऐसे किस्मत फूट गई, आप पैदा हुए, मतलब लोग नॉर्मली वेलकम करते हैं भाई बच्चा हो, अरे, अरे यार किस्मत फूट गई। क्यों किस्मत फूट गई? लड़की नहीं चाहिए?
नहीं, हमारे यहाँ मेरे ख़ानदान में ऐसा हुआ था अभी तक कि पहली बार में लड़का नहीं होता, तीन चार पांच लड़कियाँ होती फिर लड़का होता है।
नहीं, पर लड़का चाहिए क्यों?
<laughs> गांव में तो उनका ऐसे होता है कि लड़का हो जाए तो सब फ्री हो जाए, तो मैं भी उसी कम्युनिटी से आती हूँ।
सब फ्री हो जाए।
फ्री हो जाए मतलब फिर टेंशन फ्री हो जाते हैं, तीन चार लड़कियाँ होती फिर लड़का होता है तो उनको लगता है कि बर्डन, अलग अलग माहौल था काफ़ी।
नहीं, हम बात करते हैं ना इस बारे में, क्यों, क्या मैं, वी ऑल नो कि क्या होता है इंडिया में, पर मैं आपकी जुबानी सुनना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है कि क्यों एज अ गर्ल आपको क्या लगता है लोग क्यों चाहते हैं लड़का?
मेन तो मेरे मेरे एरिया में तो ये था कि शादी का खर्च बहुत होता है।
हाँ।
दूसरा सेफ्टी से बहुत डरते हैं कि कैसे रखेंगे कि सुरक्षित जब तक ये बड़ी होगी।
हम्म।
ऐसा ना हो कि लड़की को किसी से प्रेम हो जाए तो हमारा नाम ख़राब ना हो जाए। और
तो नाम खराब हो जाता है।
हाँ ऐसा मतलब हमारे यहाँ पे
अरे यार मैं तो लव स्टोरी राइटर हूँ, हमारा तो काम ही बंद हो जाएगा। ओह,
है, इस वजह से सबको टेंशन हो जाती है कि यार लड़की हो गई अब टेंशन रहेगी।
लड़के को प्रेम हो जाए तो?
फिर भी थोड़ा थोड़ा एक्सेप्ट कर लेते हैं, पर लड़की का एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
तो प्रेम के लिए एक लड़का लड़की तो चाहिए <laughs> मतलब दोनों। Okay, anyway, so you were not a welcome child.
No, I am not welcome child. मेरे पापा की तरफ से था। मेरे पापा मतलब जब जिस घर में मैं मेरा जन्म हुआ उनको सवा महीने तक हम छूते नहीं हैं, हमारी मम्मी और इन लोगों को। मेरा जन्म ग्वाड़े में हुआ था जहाँ गाय भैंस बनते हैं, उस उस जगह पे हुआ था, क्योंकि हमारे यहाँ कहते हैं कि वो पूरे घर में सूतक फैल जाएंगी, तो उस रूम में थे। पर मेरे सूतक मतलब जब तक सवा महीने का बच्चा होता है, तो मेरे पापा को देखना था छोरी हुई है, कैसी हुई है, कैसी दिखती है।
तक मतलब? हाँ।
तो मेरे पापा मुझे नवंबर के महीने में हुई थी, बल्कि कड़ाके की ठंड में, तो देखने के लिए गए तो दादी ने देख लिया, तो नहीं यही कहा लड़की तो करी है तेरे घर तुमने, उसको भी देखने के लिए मरे जा रहे हो बिल्कुल एकदम। तो पापा बताते कि मेरा ऐसा गोल सा चेहरा था, अब भी गोल है <laughs> तो मेरा गोल सा चेहरा था, पर उनको खुशी हुई थी, पापा को खुशी।
पापा तो यार मम्मी लाइक फादर डॉटर तो फादर डॉटर है यार, वो तो कैसे लाइक हाउ आप लाडली हो थोड़े से?
हाँ पापा की तो लाडली हूँ उनके,
हाँ, ऐसे कोई पहाड़ चढ़ने नहीं देता। अगर लाडली होगी तभी ये सब नखरे जो सहे गए आपके, जो हाँ है, लाडली तो आप हो।
पापा की लाडली हूँ।
तो but did you ever feel, जैसे आप जब आप बड़े हो रहे थे, not just in your family, in your village या आसपास, आप गांव के ही स्कूल गए आई एम गेसिंग, है ना? हाँ, तो did you ever feel that discrimination of being a girl?
बहुत ज़्यादा होता है। हम जिस एरिया से आते हैं वहाँ तो बहुत सारी लड़कियाँ हो जाती हैं ना घर में, तो खाने में ही शुरुआत में हो जाता है अंत में कि घर में जो बच्चे तीन चार लड़के होते हैं उन्हीं को चुपड़ी रोटी मिलेगी, बाकी लड़कियों को कोरी मिलेगी, बाकी
Wow, एक मिनट, कई लोगों को आपके वर्ड नहीं पता, मैं बता रहा हूँ। तो आपके यहाँ होता था जब आप छोटे हो, बड़े हो रहे हो, तो लड़कों को रोटी पे जो चपाती पे हम घी लगाते हैं ऊपर, है ना, घी या वट एवर, और लड़कियों को नहीं लगाते थे। एंड ओपनली हो रहा है ये।
हो रहा है। तो हम इतनी सारी तुम्हें खिला के कहीं करेंगे, छोरा उनके खिलाएंगे, काम करेगा।
इसको ज़रा ट्रांसलेट करो।
कि तुम्हें खिलाकर क्या करेंगे, तुम तो बहुत जल्दी बड़ी होकर ससुराल चली जाओगे, हमारे तो किसी काम के नहीं हो, हमारे बच्चे तो यहीं रहेंगे, उनको खिलाएंगे पिलाएंगे तो नौकरी करेंगे, घर का काम करेंगे या तो। तो ये अंतर होता है।
यू नो, इस लेवल पे लाइक हम हमेशा सुनते हैं कि हाँ थोड़ा भेदभाव होता है ये वो, बट सुनना और ऐसे ऊपर से कह देना इंस्टाग्राम पे don't do like you know equality and gender equality, वो वो अलग बात है। But to actually live it and as a child, इतने छोटे बच्चे को जब ऐसे रोटी है उसको घी वाली मिल रही है, और सी दैट इज
मेरे को तो चाहिए ये वाली। <laughs>
चलिए मैं आपसे पूछता हूँ, क्या करना चाहिए लड़कियों को अगर ऐसा हो हो रहा हो उनके सामने, उनको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा हो तो उन्हें क्या करना चाहिए?
छीन लेना चाहिए। मैं तो छीनती थी, मेरे को नहीं मिलती थी। मुझे आज तक भी दूध घी मक्खन से इसीलिए ज़्यादा प्रेम है क्योंकि पहले मिलता नहीं था। तुम्हारे भी चाहिए क्योंकि वो खुशबू आती है ना घर का घी की लगी हुई रोटी, और आप बगल में वही बैठ के कोरी खा रहे हो, तो आपको यदि नहीं मिल रहा है तो उससे को हाफ दे दो, हाफ हाफ ले लो।
हाँ।
मैं तो यही करती थी, ऐसा नहीं था कि उसकी पूरी छीन लेती थी कि मेरे को भी खाना आता था तो मैं उनको तोड़ के आधी दे देती थी, आधी मैं लेके भाग जाती थी। जब तो छोटी थी मैं तब।
वाओ, लाइक लेकिन but you know it is it's hard ना to grow up like this. ये तो सिर्फ आपने एक एग्जांपल दिया, और भी होंगे।
बहुत बहुत ज़्यादा। बहुत सारे ऐसे तो जैसे लड़कों को मेरे एरिया में वो बहुत अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं।
जैसे
आप देखना सरकारी स्कूलों में सिर्फ बच्चियों की संख्या ज़्यादा होती है, बच्चे तो इक्का दुक्का मिलते हैं।
हम्म। लड़कियों की मतलब।
की संख्या बच्चियाँ मतलब लड़कियाँ की संख्या ही ज़्यादा होती है क्योंकि उनको लड़के को अच्छे स्कूल में पढ़ाना है, लड़की को चल जाएगा बारहवीं पढ़ ले बस, क्योंकि वो सम्मेलन में मार्कशीट काम आती है बारहवीं की।
हाँ। हाँ।
तो मेरे एरिया में ऐसा होता है कि बारहवीं भी इसलिए पढ़ाते हैं लड़कियों को कि यहाँ पे सरकारी सम्मेलन होते हैं, तो वहाँ पे वो मार्कशीट मांगते कि लड़की बालिग है कि नहीं है। जात का सम्मेलन या सरकारी सम्मेलन होता है। जैसे मैं थी, मेरी दो साल में मंगनी हो गई थी।
दो साल, <laughs> एक सेकंड, ओके, तो एक तो ये है, दो साल में आपकी मंगनी हो गई,
मैं जिस कम्युनिटी से आती हूँ उसमें हमारे यहाँ नारियल यहाँ से यहाँ भेज के सगाई हो जाती है, रिंग सेरेमनी नहीं होती है।
तो क्लियरली दो साल में तो लड़का लड़की एक दूसरे को देख नहीं सकते और पसंद नहीं कर सकते यार ये तो बड़ा क्यूट है, ये भी क्यूट है, सारे दो साल के बच्चे क्यूट है।
ये लोग देखते, दादाजी देखते।
व्हाट आर यू सेइंग? मतलब दो साल में आई नो होता है तो, but I it doesn't mean it's not mind blowing. दो साल में सगाई हो रही है, दो साल के बच्चे की तो अंगूठी भी नहीं बना सकते।
तो रिंग सेरेमनी नहीं होती हमारे यहाँ।
रिंग सेरेमनी कैसे होगी? दो साल का बच्चा करेगा रिंग सेरेमनी?
हमारे यहाँ नारियल यहाँ से वहाँ भेजते ऐसे नहीं करते, ऐसे करते नारियल वहाँ भेज देते हैं, वहाँ से नारियल आ जाता है, फिर रिश्ता पक्का हो जाता है।
बिठा देते ऐसे चेयर पे, ऐसे बिठा के ऐसे दोनों को। हाँ। दो साल में
दो साल की उम्र, मैं तो दो साल की थी उस समय।
आपके मंगेतर क्या काम करते थे दो साल में? क्या जॉब करते थे?
<laughs> वे भी बच्चे ही होंगे, अभी तो मुझे नहीं पता वे कहाँ हैं, तो वे भी बच्चे होंगे।
हाँ, साइकिल चलाने सीख रहे थे या I don't know gulli danda खेलते थे या पता नहीं दो साल के तो वो भी नहीं कर सकते।
<laughs> तो उसी कम्युनिटी से मैं भी हूँ, तो यही होता था।
हाँ।
फिर दादाजी लोग पक्के
हो गई आपकी, फिर उसके बाद पार्टी भी होती है।
पार्टी खाना वगैरह होता होगा।
हाँ मैं करते हैं कि ऐसे मंगनी हो गई तो वो बच्चे क्या कर रहे होते हैं उस टाइम, वो दो साल के, उनको आपने और किसका देख
मेरे यहाँ तो गुड एक परात आई थी, परात में बहुत सुंदर सुंदर खिलौने आए थे, गुड्डी आई थी। मैं तो इसी से खुश थी कि मेरे को गुड्डी मिल गई है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं पता था मुझको।
instead of gifts they give toys.
It's cute and funny but it's also very disturbing
Of course फिर बाद में टूटना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि आपको कहा जाता है कि ये बचपन का सगेतर है, लंबा टाइम से हुआ है, आप कैसे छोड़ सकते हो? तो आपको करना मजबूरी में कई बार वहीं पड़ता है, इसीलिए तो बारहवीं पढ़ाते हैं। आप अठारह साल के होते हो, एग्जैक्ट वेट कर रहे होते हैं कि आप कब अठारह साल के हो गए। तो जो सरकारी सम्मेलन और जात के सम्मेलन होते हैं, वहाँ ये मार्कशीट काम आती है, जो हम सरकारी स्कूल से पढ़ के बच्चियाँ आती हैं ना, इसीलिए पढ़ाते हैं अधिकतर लोग वहाँ पे।
कि भाई मार्क एक एज प्रूफ
एज प्रूफ होना चाहिए, आप फेल हो जाओगे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर वो फेल की या पास की मार्कशीट सम्मेलनों में लगती है।
सम्मेलन मतलब?
सम्मेलन मतलब इकट्ठे लोगों की एक साथ शादी होती है।
यार तुम इतनी बातें बता रहे हो एक एक करके ठीक से बताओ। हमें नहीं <laughs> आप इतने नॉर्मली बता रहे हो। एक मिनट दो साल के खूब सारे बच्चे लिए नर्सरी में और उनकी शादी मंगनी कर दी और फिर जब वो बड़े होते हैं उनकी सब में साथ में शादी हो जाती है।
नहीं नहीं, जैसे इकट्ठे एक साथ तो नहीं, पर जैसे आ, आपके दादाजी हैं, मेरे दादाजी हैं, तो वो देखते हैं कि किनके यहाँ अभी बच्चा हमारी उम्र का दो तीन साल बड़ा हुआ है, घर बार अच्छा है, ज़मीन जायदाद अच्छी है, तो उन्होंने कहा हमारे लड़के के यहाँ भी लड़की हुई है, एक काम करते हैं आपके लड़के के और हमारे यहाँ की सगाई कर देते हैं। तो वो नारियल और परात में खिलौने भी
पर बच्चों को दस मिनट तो खेलने देते हैं कि आपस में खेल रहे हैं कि लड़
मिलते ही नहीं है ना, वो तो शादी में मिलेंगे सीधा।
oh so when you are growing up you don't hang out with your ऐसे लाइक दोस्त बन गए।
no, कुछ नहीं देखते भी नहीं है, वो लास्ट में ही देखते हैं ना, शादी से एक दो दिन पहले।
देखते भी नहीं है कि ये आज तुम्हारी शादी है ये है।
इतना भी नहीं, पर आजकल तो फ़ोन पे बातें हो जाती है, बट उस ये है कि बचपन से थोड़ी नहीं देखते।
पर थोड़ा पर ऐसे कोई कलरिंग बुक्स साथ में करते हैं तीन चार साल के।
नहीं, वो तो अलग गांव में है, हम अलग गांव में हैं।
ओके और फिर शादी आप कह रहे हो अठारह के जब ट्वेल्थ की मार्कशीट आ गई जितने भी पर मार्कशीट के मार्क्स कोई नहीं देखता वो बस डेट देखते हैं। क्योंकि वो लॉ है इंडिया का।
हाँ,
तो कि अगर अठारह से कम में करोगे तो इलीगल है।
तो अधिकतर जिस एरिया से मैं हूँ वहाँ लड़कियों का यही होता है कि बचपन में सगाई कर दी जाती है, फिर जैसे ही अट्ठारह की होती हैं बारहवीं कराई जाती है सबको सरकारी स्कूलों में अधिकतर, कुछ का छोटे मोटे प्राइवेट में, पर बारहवीं कराते हैं बड़े उससे कि हमारी छोरी पढ़ रही है पढ़ रही है, क्योंकि वो मार्कशीट बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे यहाँ। फिर वो सम्मेलनों में लगाते हैं, सम्मेलन मतलब
सम्मेलन बताइए क्या होता है? व्हाट इज़ दिस सम्मेलन?
सम्मेलन इन सेंस सरकारी सम्मेलन होता है गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट का सम्मेलन भी होता है और एक हमारे यहाँ कम्युनिटी का सम्मेलन भी होता है।
गवर्नमेंट का?
जैसे जैसे मेरी कास्ट है तो उसी कास्ट के कई लोग की सेम लगन निकलती है, तो उस दिन सभी का, क्योंकि ज़्यादा बारातियों को एक ही जगह ठहरने का सब कुछ इंतजाम हो जाता है, इकट्ठा एक साथ शादी होती है कई सारे लोगों की।
कितने कपल्स की?
सर, सरकारी सम्मेलनों में तो तीन सौ चार सौ कप जोड़े होते हैं,
तीन सौ चार सौ जोड़े। जोड़े मतलब हाँ समझ गया कपल जो हम कपल बोल रहे हैं हाँ करेक्ट हाँ।
हो रहे होते हैं मंथ।
तीन सौ चार सौ Okay I am just trying to visualize कि एक आध पिक्चर में शायद दिखाई भी है कभी कभी सामूहिक विवाह ऐसे
सेम वो जो आप सामूहिक विवाह बोल रहे हैं वही सम्मेलन होता है, वैसा ही,
वो वाली दम लगा के हईशा एक पिक्चर थी आयुष्मान की भूमि पाटनेकर उसमें वो बहुत तो अच्छा तो वैसे हो रहा है पर सबके गेस्ट आए हुए हैं।
वैसा लगभग लगभग लग बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही। हाँ, छोट गिनती बताई जाती है कितने गेस्ट बुलाने हैं।
नहीं बिकॉज़ अगर छः अगर हमारे तो इंडिया में एटलीस्ट हमारे पंजाबियों में तो पाँच सौ छः सौ लोग आते हैं एक कपल के लिए। अब उसको मल्टीप्लाई में थ्री हंड्रेड कर दो तो पूरा स्टेडियम चाहिए हमें।
इतने ही स्टेडियम बराबर लोगों में शादी होती है सर।
तो कितने गेस्ट आपको जैसे अब वो बोलते सरकार बोलती
जैसे सर, सरकारी सम्मेलन में तो अस्सी मेहमान बुलाए जाते हैं एक। हाँ।
टोटल और आपको फिर उनके पैसे देने पड़ते हैं सर।
नहीं, सरकारी सम्मेलन में तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन होता है,
तो खाना पीना वो अलग है।
वो सब अलग है।
वो अलग आप अपना करो फिर कहीं जाके।
नहीं कर सकते हो आप, पर हमारे यहाँ जात के सम्मेलनों में ज़्यादा करते हैं। जैसे मैं जिस कम्युनिटी।
लड़कियाँ ऐसे घूंघट लगाती हैं शादी में
हाँ सर, हाँ।
तो कंफ्यूजन होने का चांस है।
<laughs> नहीं इत, इतना तो नहीं है।
तीन सौ लोग शादी कर रहे हैं। अरे वो मेरी वाली है।
<laughs> नहीं, ऐसा भी नहीं होता, स्टार्टिंग में पता होता है कि इनके घर वाले साथ में आए तो मिलता
नहीं कुछ ऐसे ब्लूटूथ कुछ टैगिंग वगैरह करनी चाहिए ना ऐसे कि ऐसे
मिक्सचर तो बहुत ना के बराबर होता है, सबको पता हो सकता है।
ना के बराबर लेकिन हो सकता है। मतलब ज़ीरो चांस नहीं है। मतलब ऑफ़ कोर्स फाइनली पता लग ही जाएगा बट ओके सो आपकी भी ऐसे हो रही थी? आपकी भी ट्वेल्थ के बाद प्लानिंग हो गई थी सामूहिक विवाह में?
मेरा ऐसा नहीं था, मैं मामा जी के घर पे पढ़ने के लिए गई थी क्योंकि मेरे गांव में स्कूल नहीं था। जो मामा जी के घर रहना ही मेरा सबसे टफ टाइम बीता था।
तो आपको भेज दिया या आप गए?
मेरे मम्मी पापा ने भेज दिया था कि बारहवीं तक आप पढ़ लो।
वो वो कोई शहर में रहते थे?
वो एक छोटा सा टाउन था जहाँ आगे के स्कूल थे, जहाँ से मैंने पढ़ाई करी।
What was that town called
Akodia Mandi, Shajapur district में आता है, वहाँ पे मैं आगे की पढ़ाई करी। बट वो इजी तो नहीं होता, आप दूसरों के घर पे रहते हो तो।
कितने साल आप रहे?
मैं छठी से लेके बारहवीं कक्षा तक रही वहाँ पे। तो दूसरों के घर रहना तो बहुत डिफ़िकल्ट होता है सब तरह से ही, खाने से लेके पीने से लेके, आपका मन मर्जी का भी आप नहीं कर सकते, तो डिफ़िकल्ट होता है वो बहुत मेंटली।
पर वो आपके मामा थे?
हाँ, वो मेरे मामा थे।
But still it was difficult
दूसरों का घर दूसरों का ही होता है, कुछ भी कर लो, आपका मन करता है घर की याद आती है, पर आप नहीं बोल सकते कि उनका बुरा लग रहा है, तो आप अलमारी खोल के उसमें सिर डाल के रो लेते हो, फिर मुंह पोंछ के आ जाते हो, काम करने लग जाते हो। आप फ्रिज खोल के टमाटर हक से नहीं ले सकते, ऐसे आपके घर में आप ले सकते हो, आपको सोचना पड़ता है।
आपको टमाटर खाने थे?
<laughs>
आपने दिया एग्जांपल मतलब फ्रिज खोल के और कुछ भी खा सकते हो मतलब आई आई ओके आप ऐसे टमाटर निकाल के खाते हो मैं पता कर रहा हूँ लोग जो एवरेस्ट चढ़ते हैं क्या करते हैं तो
हाँ, ऐसा मन करता है। <laughs> हाँ, ऐसा नहीं कर पाते ना सर, फिर फिर वापस आ गए थे तो बाद में बारहवीं के बाद मुझको भी पता था कि मेरी शादी तय है तो वहीं होने वाली है।
हाँ। पता था आपको बोल दिया अब बारहवीं हो।
भी ऐसे था कि जल्दी से शादी हो जाए फटाफट।
कि मैं अपना निकल जाऊँ यहाँ से।
हाँ, बस यहाँ से बारहवीं होके निकल जाऊँ।
तो फ़र्स्ट टाइम जो आपके मंगेतर थे दो साल से टू इयर्स ऑफ़ एज से आपकी उनसे पहली बार कांटेक्ट या बात कब हुई?
अ, मेरी बात एक दो बार फ़ोन पे हुई थी उनसे, और
कब? विच कौन सी क्लास में थे आप?
ग्यारहवीं बारहवीं में।
ग्यारहवीं तक। तब तक कुछ पता नहीं कहाँ है आपका मंगेतर।
हाँ, पता है मेरे को कि वो कहाँ थे, रिश्तेदारों से बात सुनी है, बट इतना ज़्यादा नहीं है।
कोई कांटेक्ट नहीं है। तब आपके पास शायद फ़ोन आ गया होगा इलेवेंथ में या कुछ तो तब।
तो मेरी एक दो बार उनसे बात हुई, मैं उनकी respect
What was the first talk like?
Sir
I am just curious as a writer as you know कि जो टू इयर्स में हमारी एंगेजमेंट हुई है वी हैव नेवर मेट और दस साल बाद हम फ़ोन पे एक दूसरे से बात करें तो वो बात क्या होती है? क्या क्या थी? आपकी क्या थी?
पता नहीं 2012 की बात है सर, वो मुझे याद भी नहीं है। पर ये था कि वो लोगों के मैं इसलिए अच्छा इंसान मानती हूँ कि हमारे यहाँ तो पढ़ने नहीं देते लड़कियों को ज़्यादा, यदि वो ज़्यादा पढ़ती हैं तो बोलते हैं कि लड़का कम पढ़ेगा, तुम ज़्यादा पढ़ोगी तो झोला रखेगा क्या। पर उन लोगों ने भी मुझे कभी मना नहीं किया। एक टाइम के बाद भविष्य में जब, क्योंकि मेरे Mount Everest पे मुझे जाना था तो मेरा रिश्ता रुक गया।
ज़्यादा पड़ेगी तो झूला क्या?
आ, हमारे यहाँ ज़्यादा पढ़ाते नहीं है, फिर कहते हैं कि लड़की ज़्यादा पढ़ेगी तो हमारो छोरो छोरो झोलो रखेगा कहीं, मतलब आपका बैग रखेगा क्या वो, आप ज़्यादा पढ़ लोगी तो। बट वहाँ जो मेरा पक्ष था उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा था कि लड़की आपकी लड़की को मत पढ़ने, इसलिए मैं आज तक उनकी रिस्पेक्ट करती हूँ कि उन वो भी लोग अच्छे ही होंगे, अब नहीं है भले ही, पर वो लोग भी अच्छे ही होंगे। उन्होंने कभी ऐसा नहीं रोका टोका कि पढ़ रही है तो पढ़ने दो, खेल रही है तो खेलने दो। तब तो मैं कॉलेज में आने के बाद खेलने भी लग गई थी।
But when you talk to him तो फिर आप उसकी रेगुलर बातें होती थी आपकी उनसे?
कभी कभी होती है,
कभी कभी। It wasn't anything like a boyfriend और एनीथिंग लाइक दैट
ऐसा नहीं होता हमारे यहाँ।
ऐसे ही होता है। आजकल तो लोग मतलब at this age normally and if you know कि हमारी तो एंगेजमेंट हुई हुई है।
टाइम बर्बाद कर देते हो। मतलब मेरी मम्मी ने तो यही सिखाया था कि बनने को टाइम है, अभी से बात करना हम लग जाएगा तो कहीं नहीं करेगी जीवन में। तो मैंने कभी ये सब इतना ज़्यादा बात बात नहीं किया।
पर ये पता था ट्वेल्थ हो जाएगी फिर हमारी शादी हो जाएगी।
हाँ ये पता था कि
और आपको शौक भी था कि चलो वही अपब्रिंगिंग में आप हो।
मिलेगा, राख से बर्तन नहीं मांजने पड़ेंगे, टमाटर होंगे।
टमाटर हो गए।
<laughs> तो बारहवीं का बच्चा क्या सोचेगा, उसकी लड़कियों को तो आपको पता है कि आगे कोई स्कोप नहीं है, तो आपके ड्रीम ही ऐसे होंगे। तो मेरे ड्रीम भी ऐसे ही थे।
कि ये है। ओके एंड देन फिर ट्वेल्थ हो गई फिर आपकी शादी हुई या नहीं हुई?
नहीं सर, किस्मत ने पलट दिया सब कुछ एकदम। मेरे भाई लोग पढ़ने के लिए गए बाहर, आ, वो लोग भाग भाग के वापस आ रहे थे, छोटा भाई। तो पापा ने डिसाइड किया कि ऐसे तो लड़का पढ़ नहीं पाएगा, क्या करें, क्योंकि उनको ना बाई के हाथ का खाना अच्छा लग रहा था ना टिफ़िन का अच्छा लग रहा था। तो डिसाइड हुआ कि
ये जो जब बचपन में घी की रोटियाँ बना बना के मम्मी देती है ना और कहती है लड़कियों को ये बिगाड़ेंगी राजा बेटा कर कर के ना फिर फाइनली वो इसलिए भाग के आ गई खाना नहीं अच्छा लग रहा।
ऐसा होता है सर,
हम कॉलेज गए हमें खाना नहीं अच्छा लग रहा हम घर आ गए भाग के।
स्कूल स्कूल में थे वो लोग, तो वो नहीं पढ़ना, मेरे को गांव के स्कूल के पास में डाल दो, मुझे गवर्नमेंट में नहीं पढ़ना, यहाँ खाना अच्छा नहीं मिलता, ऐसा था उनका कि मैं नहीं रह पाऊँगा।
स्कूल से भाग गया मतलब हम नहीं आएँगे।
तो डिसाइड हुआ कि मैं भी पढ़ने के लिए चली जाती हूँ, मैं भाइयों की रोटी बना लूँगी और मैं भी पढ़ लूँगी। तो मैं ग्रेजुएशन करने के लिए कॉलेज, गर्ल्स कॉलेज में चली गई, क्योंकि छोरियों के कॉलेज में छोरे होते नहीं हैं, लड़के होते नहीं हैं।
तो आपको कॉलेज सिर्फ इसलिए भेजा गया ताकि आप अपने भाई, and these are cousins also, not just real brother, हाँ, उनका खाना बना सको।
real brother वैसे। स्टार्टिंग तो ऐसे ही हुई थी कि हाँ खाना बना सब
चलो अब खाना बना रहे हो तो चलो पढ़ भी लो कुछ। और girls कॉलेज में पूरा स्ट्रेटेजिक प्लानिंग हुआ है कि लड़कियों को कैसे यूज़ किया जा सकता है और कैसे और लड़कों से दूर रखा जा सकता है,
कॉलेज। हम्म।
है ना?
<laughs> बट वही
But you didn't realize it then. आपको ऐसे उस टाइम उस कल्चर में ही आप बड़े हुए हो, उस टाइम नहीं आपको लगा था कि कुछ गलत कर रहे हैं ये।
मैं तो उसी कल्चर में नहीं, तब तो ऐसा लग रहा था थैंक गॉड कि मैं उन लोगों में से हूँ जिनको कॉलेज तो जाने का मौका दिया जा रहा है। गांव में बच्चियों को तो उतना भी नहीं देते। मैं मतलब हमेशा फील कराया जाता था कि अभी भी कराया जाता है मुझे, तो मम्मी बोलती कि देख थारा साथ की छोरी उनको ब्याह हो गए हुए, उन्होंने मुझे पढ़ने भेजा। ये मैं, मैं भी मानती हूँ कि जिस एरिया के मेरे मम्मी पापा रहते हैं वहाँ पढ़ने आगे तक ग्रेजुएशन और, और ग्रेजुएशन के लिए भेज रहे हैं, सीहोर में रख रहे हैं, वो बहुत बड़ी बात होती है।
हम्म। हम्म।
बहुत
जो लोग ये सुन रहे हैं और जो कई लोग कॉलेज में हैं और जो कॉलेज में करते कह रहे हैं यार क्यों आया हूँ इस कॉलेज, इतनी पढ़ाई क्यों है, मेरे को क्यों पढ़ना है, मेरे को नहीं पढ़ना है, उनको आप क्या बोलोगे?
वो कितने भाग्यशाली हैं, है ना, कि उनको इतने अच्छे अवसर मिल रहे हैं, मौके मिल रहे हैं, वो बिना मांगे मिल रहे हैं। अब उनका प्लेटफॉर्म उनको, उनको मिल चुका है, बस उसका उपयोग उनको सही तरीके से करना है और उसको कोसना नहीं है, बल्कि तारीफ़ करनी कि उनके पास आज़ादी है, समय है। जब घर से फ्री में उनको भेजा जा रहा है, रोटी बनाने के लिए नहीं, पढ़ने के लिए भेजा जा रहा है, तो जो टाइम उनको मिला है उसका वो यू-, यूज़ करे, रील्स देखने के लिए नहीं, पढ़ने के लिए करे।
लोग यही करते हैं कि अरे यार ये कॉलेज क्यों है और मेरा कॉलेज में इंजीनियरिंग तो इतनी टफ है या ये तो इतना टफ है, इससे अच्छा तो मैं बैठ के इंस्टाग्राम देखता, ये वो क्यों आया हूँ, मेरी ज़िंदगी झंड है। और बट देन यू रियलाइज़ ऐसे भी लोग हैं जिनको जाने नहीं देते, या जा वो सकते नहीं, अफोर्ड नहीं कर सकते, या फिर पेरेंट्स नहीं जा, कोई कुछ भी रीज़न हो सकता है, आपको जाने को तो मिल रहा है। मैं हमेशा कहता हूँ ये कि जब कोई मुश्किल काम कर रहे हो ये मत सोचो कि मुझे करना पड़ रहा है, आप ये बोलो मुझे करने को मिल रहा है, यू नो, बिकॉज ऐसे बहुत लोग हैं। आप, आप भागने जाते हो, आपको लग रहा है अरे क्यों भाग रहा हूँ ये वो, ऐसे भी लोग हैं जो भाग नहीं पाते, जिनको फिजिकल डिसेबिलिटी है, वो they can't run, you know. So don't say I have to do this, say I get to do this.
बिल्कुल।
तो एनीवे, तो फिर आप वहाँ चले गए, फिर आपने अपने फियांसी को बोला सॉरी ये शादी अभी नहीं हो सकती, वो बेचारा दो साल की उम्र से वेट कर रहा है।
<laughs>
<laughs>
वो, वो वाला पार्ट तो बहुत कभी बाद में इतना आया ही नहीं, इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ। बट ये
नहीं, फिर टूट गई मंगनी या क्या?
अ, टूट गई मंगनी तो नहीं कहेंगे हम। जब मेरे को Mount Everest जाना था तब हम, मेरी उम्र शादी के लायक हो गई थी ग्रेजुएशन के बाद, तो मेरे पापा एक एक साल एक एक साल बढ़ा रहे थे, उनकी उम्र भी होती जा रही थी, तो इस वजह से फिर हमारा, अ, मंगनी जो था वो होल्ड पे हो गया था कि
होल्ड पे, होल्ड अभी भी होल्ड पे है।
अब अलग है।
Okay, so then you did graduation.
Girls college
हाँ, तो ये पहाड़ चढ़ने का कहाँ से आ गया इसमें? Mount Everest कहाँ से आ गया इस सब के बीच? भाइयों के लिए खाना बन रहा है, दो साल का मंगेतर है, इस सब में Mount Everest कहाँ से आ गया?
कॉलेज से वहीं से सब कुछ शुरू हुआ, सब कुछ वहीं से शुरू हुआ। कॉलेज में पार्टिसिपेट करने लगी अलग अलग चीज़ों में। एक बार वाटर पार्क चली गई थी मैं पापा के पैसे चुरा के, पर लग गए थे मुझको भी, नई आज़ादी मिली थी। जो बच्चों के साथ होता है वही मेरे साथ।
कौन सा वाटर पार्क है?
वाटर पार्क पानी में जो जाते हैं, okay.
हाँ, कहाँ पे? I know I know water park, but कौन सी जगह का?
मेरे सीहोर में एक वाटर पार्क था, तो मैं कॉलेज से गई तो गांव की लड़की थी बिल्कुल धुर, तो कुछ दोस्त थी मेरी, तुमने वाटर पार्क नहीं देखा, वहाँ ऐसा होता है, ये होता है, वो होता है।
हाँ,
तो मन में जागा देखने का कैसा होता है, घर से तो परमिशन देंगे नहीं, तो पैसे चोरी कर लिए ढाई सौ रुपये। फिर मैं लड़कियों के साथ वाटर पार्क चले गई, तो वहीं से शुरुआत ख़तरनाक वाली हो गई कि मेरे गांव के एक भैया ने देख लिया कि वाटर पार्क में इनकी लड़की तो लड़कियों के साथ आई है, यहाँ पे लड़कियों ने छिपके छिपके कपड़े पहने वो वाटर पार्क के अंदर।
गाँव का कोई वहाँ पे गाँव के कोई
पापा को बोल दिया, फिर जल्दी से गांव ले जाया गया। आज तो इनकी छोरी वाटर पार्क गई है, कल से पता नहीं कहाँ कहाँ जाएंगे।
वो पोंचो क्या है? हाँ, वो जा सकता है, उसको घी वाली रोटी मिल जाएगी शाम को।
एग्री।
तो उसने कहा आज ये वाटर पार्क गई है, कल कहाँ चली जाएगी
कहाँ कहाँ चली आएगी। तो वहाँ उस दिन बहुत ख़तरनाक घर में कंडीशन बन गई थी कि लड़की बिगड़ जाएगी, इसका तुरंत ब्याह करो, तुरंत शादी कीजिए इसकी। और वो दिन मेरे लिए लाइफ का टर्निंग पॉइंट रहा, वही दिन, वाटर पार्क वाला दिन।
वाटर पार्क।
यदि मैं उस दिन वो चीज़ नहीं करती तो शायद इतने बड़ा मेरा माइंडसेट नहीं होता।
कैसे मतलब ज़रा एक्सप्लेन कीजिए।
हमारे यहाँ वाटर पार्क जाना अच्छा नहीं मानते।
हाँ,
मुझे लेकर गांव गए, मम्मी ने बहुत मारा कि
मारा, चांटे।
चाटे चाटे वाला कि शर्म नहीं आई थारे, कि थारे कहाँ भेजो तो पढ़ने के लिए भेजो तो वाटर पार्क जा रही है।
हाँ, हाय राम।
तो बहुत गंदा माहौल हो गया था। पापा ऐसे कुर्सी पे बैठे थे सिर झुकाए हुए। तो हो ये रहा था कि माहौल ख़राब हो गया था कि इसका।
How old were you?
उस समय मैं बीस इक्कीस बीस इक्कीस की रही थी।
Quite old to get slapped and I mean
नहीं, बारहवीं के बाद फर्स्ट ईयर में थी मैं, उन्नीस बीस, उन्नीस बीस की रही होंगी मैं। तो पर बुरा टाइम था, इतनी बड़े बच्चे को मारते तो कितना लगता, तो गलती ऐसा लगता कि मैंने पता नहीं क्या कांड कर दिया। मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, मेरे पापा का नाम ख़राब कर दिया, ना, नाक कट गई। तो सब बोल भी यही रहे थे आसपास कि जल्दी से इसकी शादी करो, इसको तो अभी पर लगे, अब पता नहीं ये क्या क्या करेगी, जल्दी से इसको भेजो। और वो
कोई आप लड़के के साथ नहीं गए थे, you were not on a date, nothing.
सिर्फ लड़कियों के साथ वाटर पार्क गई थी मैं।
Wow, okay.
और वो पापा वहाँ पे बैठे थे तो बोल रहे थे ये लोग ताना दे रहे, देख बेटा बस गलती यह है कि तू बस हमारे बता के चली जाती कि तू कहाँ जा रही है, तो मैं इन सब के बता पाता हूँ कि तू मैं हमारी बेटी कहाँ है। ये सब हमारे से पूछ रहा था, सब बोल रहे थे लड़की भाग गई भाग गई, मैं जवाब नहीं दे पा रही हूँ। तो, तो मुझे उस दिन एक चीज़ रियलाइज़ हुई थी कि वो काम जो आपको अपने मम्मी पापा को बताने में शर्म आए, क्योंकि मुझको भी वाटर पार्क बताने में शर्म आ रहा था, मैंने इसलिए छिपाया। वो हर काम कहीं ना कहीं गलत है, और यदि मुझको इतनी झिझक नहीं होती मैं बता दी कि मैं वाटर पार्क जा रही हूँ तो वो काम गलत नहीं होता। तो तब से मैंने सोच लिया था कि मुझे वही काम करना है जो मैं बता सकूँ चिल्ला के, डांट के, हक से। जैसे पहाड़ चढ़ना ही हो गया वाली कि मेरे को ये करना है, मैं करूँगी, पर मेरे को शर्म नहीं आ रही बताने में। वो काम मैंने करने का ठान लिया था। सबने बोल दिया था इसको पढ़ने मत भेजो। एक मात्र वो गांव के पापा जो लाइलॉन के जूते पहनते हैं आज तक, उन्होंने मुझको कहा था कि नहीं अब इसकी पढ़ाई शुरू कराई है तो मैं ख़त्म तो कराऊंगा।
अच्छा, वो कह रहे थे अभी निकाल दो कॉलेज से।
हाँ, ये बाकी रिश्तेदार सब लोग बोल रहे थे, माहौल घर में अजीब सा हो गया, इसे मैंने पता नहीं क्या कर दिया है,
कॉलेज से ही निकाल दो क्यों वाटर पार्क चली गई है,
घर रख लो, आपने दोबारा भेजा पता नहीं क्या करेगी बच्ची। उन्होंने पापा ने सबसे लड़ाई लेकर पहली बार मुझको भेजा कि ग्रेजुएशन तो करना है तुम। और मेरा जीवन का वो बिल्कुल टर्निंग पॉइंट था। अब मुझे लगा था कि कुछ तो करना है जो नाम ख़राब किया है मैंने। अब मुझे लगता है कुछ ख़राब नहीं किया था, वो तो सिचुएशन ऐसे बना दिए।
दो दिन में लोग भूल जाते। Okay, so you felt, you also felt कि मैंने कुछ गलत किया है।
मुझे ऐसा लगा माहौल की वजह से कि मैंने कुछ गलत किया, मुझको अब ऐसा करना है कि प्राउड फील हो सबको। और वहीं से जर्नी शुरू हो गई थी बिल्कुल, कि यहाँ आने के बाद मुझे पार्टिसिपेट करने लगी मैं, ताकि ट्रॉफ़ी मिले तो पापा को बुलाए कॉलेजेस में, उनको अच्छा लगे। और फिर आ, मुझे लग गया था कि मैं पढ़ने में अच्छा नहीं कर सकती। फिर मैंने खेल खेलना शुरू किया। फिर मैंने पहली बार कुश्ती खेली थी, जूडो खेला था कॉलेज में। तो पापा ने बोला नहीं अपने यहाँ वो चड्डे पहन के नहीं खेलते, तो वैसा गेम मत खेलना, सब लोग देखने आते हैं गाँव के लोग। फिर क्या करूँ, फिर उसी दरमियान आप आप चाहते हो ना, जो आप आप ही कहते हैं कि आप जिसको चाहते हो कि आपको कुछ मिल जाए, वो एक ना एक दिन आँखों आपकी आंखों के सामने गुजरता है, बस आपको कैच करना होता है। तो मेरी आंखों के सामने से अखबार गुजरा था जिस पे लिखा था मध्य प्रदेश के दो लड़कों ने Mount Everest सबमिट किया। और वो मुझको क्लिक हो गया कि लड़की ने नहीं किया, वो लड़की अब मैं ही बनूंगी जो उसको Mount Everest सबमिट करना है बस।
वाह। एंड वो आपको लगा कि उसमें शॉर्ट्स नहीं पहनने पड़ते तो वो शायद अलाउ भी कर देंगे। इट वाज लाइक, मतलब these kind of things also were, मतलब इतने यूरोपियन क्लाइंबर्स ने Mount Everest किया है, but they haven't gone through what you have gone through.
yes
उनकी अपब्रिंगिंग, उनका बैकग्राउंड, उनको वाटर पार्क के लिए चांटे नहीं पड़े हैं। So in a way your climb is I think much harder, if I can say that, you know, it's really hard. Do you when you think of those days, is it tough?
हाँ।
बहुत ज़्यादा ईजी तो खुद के लिए भी नहीं था बताना, लोगों के लिए भी नहीं था, पेरेंट्स को बताना भी इजी नहीं था कि अब मैंने क्या ठान लिया है।
What do you feel?
और ज़िद्दी हूँ मैं बहुत।
और आपने इसलिए ठाना था, you just wanted to get your father's name back,
तो स्टार्टिंग वही थी कि प्राउड फील कराना है, नहीं पता कैसे कराना है। मैं तो, मुझे लगता है कि हम सब सोचते हैं कि देश राज्य के लिए बड़े-बड़े मंचों पे हम यही बोलते हैं, पर कहीं ना कहीं हमारा जो बच्चा मन होता है वो चाहता है कि उसके पापा को प्राउड फील हो, वो बोले शाबाश बहुत अच्छा किया आपने। तो मेरी शुरुआत भी उस शाबाश शब्द सुनने के लिए।
वो दंगल पिक्चर वाला।
हाँ ऐसे ही है, ऐसे ही।
You very close to your dad?
बहुत ज़्यादा।
Okay, so then you read that article कि ये दो लड़कों ने चढ़ा, मैंने भी चढ़ना है। अब क्या करें, अब आप कॉलेज में बैठे हो तो मतलब क्योंकि हो सकता है कोई आपको देखे और बोले हमें भी चढ़ना है, या you know,
ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं मेरे को अब, या।
अब, अब मैं, मैंने चढ़ना है, ठीक है, मैंने पढ़ लिया, मैंने पॉडकास्ट देख लिया, अ, मैंने ये यूट्यूब वीडियो देखा Megha Parmar का, मुझे भी चढ़ना है। अब नेक्स्ट करूँ क्या? <laughs> क्या करते हैं नेक्स्ट? बस लेके नेपाल चले जाओ, चढ़ जाओ? नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं, हाँ, तो क्या करना?
बिल्कुल नहीं होगा ऐसे तो, ना ना ना। पहले तो फिजिकली मेंटली आप प्रिपेयर हो जाओ, आपको पता होना चाहिए कि माउंटेन्स इजी नहीं होते, ट्रैकिंग
और मध्य प्रदेश में तो ज़्यादा पहाड़ है नहीं, तो, तो प्लेन्स हम, हम जितना ज्योग्राफी में मेरे को याद है, तो वहाँ तो मतलब पहला क्या करो, हाँ क्या किया, हाँ हाँ, फ्रिज से भी आप टमाटर ही निकालते थे।
नहीं, सिर्फ पचमढ़ी है। देखी थी पहले कि पहाड़ वाली बर्फ़ कैसी होती है। <laughs> हाँ।
सॉरी <laughs> मेरे टमाटर, हाँ ओके, हाँ, सो देन व्हाट हैपेंड?
सो ट्रेनिंग का पता किया, लोग बहुत मिसगाइड करते हैं, ये भी मुझे समझ में आया कि आप जिसके पास पूछने जाते हो तो सीरियस सब चाहते हैं कि कोई आप उनके जैसा ना करे।
जैसे?
तो स्टार्टिंग में लोग, अब जितने लोग जितने जुझारू होते हैं ना, जैसे आपकी इंडस्ट्री में होता है, जो, जो जितना ज़्यादा दिखेगा कि उसको करना है करना है करना है, लोग उसको सबसे ज़्यादा पहले उसी को बुद्धू बनाते हैं, क्योंकि उनको उसका वो बेसब्री वालापन दिख रहा होता है उसके चेहरे पे, तो लोग सबसे ज़्यादा उसी को परेशान भी करते हैं। और तो मेरे चेहरे पे भी दिख रहा था शायद, बहुत बुद्धू बनाया गया मुझको शुरुआत में। फिर मुझे समझ में आया कि नहीं, मुझे कोर्सेज़ करने चाहिए। तो जो बच्चे आपके चैनल की वजह से देख रहे हैं, मैं उनको बता दूं कि बहुत सारी कंपनी आपको लूटने के लिए भी बैठी है, तो आपको सही करना है। यदि आपका टारगेट Mount Everest है तो भारत में इसके पाँच इंस्टीट्यूट है, क्योंकि नेपाल गवर्नमेंट पहले परमिट दे देती थी, पर बाद में अब उनने परमिट देना बंद कर दिया है। जब 2000, मेरी टाइम 2019 में 11 लोगों की एक जगह खड़े होकर मौत हो गई थी, कि बहुत अनट्रेंड क्लाइमर भी माउंटेन्स पे जाते थे, जो कि वहाँ पे नहीं कर पाते सर्वाइव, तो उनकी डेथ हो जाती है रो में खड़े खड़े। तो अब आपको ट्रेंड होना पड़ेगा तभी आप जाओगे।
वो तो कोई आप कोई माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट आपको बोलेगा कि हाँ I think this person is fit, तब आपको वहाँ परमिशन मिलती है।
कोर्स होते हैं माउंटेनियरिंग के, क्योंकि आपको नहीं पता ना कि तीन तरह की आइस होती है, soft ice, blue ice, black ice, इन पे चलना कैसे है, क्रैम्पॉन कैसे लगाना है, आपको कैसे पता चलेगा कि इग्लू बना के कैसे रहना है, आपको कैसे पता कि बैग कैसे पैक करना है, आपको कैसे पता कि बर्फ़ कैसे खोद के पानी पिघला के सूप पीना है, कैसे आपको अपने आप को हाइड्रेट रखना है, आपको आइसेक्स का यूज़ कैसे करना है, आपका जुमार का यूज़ कैसे करना है, आपको रैपलिंग कैसे करनी है, आपको जुमारिंग कैसे करनी है, ये सब चीज़ें आपको कोर्स के दरमियान सिखाया जाता है। बेसिक माउंटेनियरिंग कोर्स और एडवांस माउंटेनियरिंग कोर्स में भारत में इसके पांच इंस्टीट्यूट है, आप भी कीजिएगा।
वाह, और आपको याद है सब? और मुझे कुछ, मेरे को तो देख के ही, मेरे को तो सुन के ही घबराहट हो रही है कि इतनी ये तीन तरह की बर्फ़, एक बर्फ़ वो होती है जो हम ग्लास में डाल के कोल्ड ड्रिंक में डालते हैं, वो मुझे पता है।
Okay.
इंडिया के मोस्ट लोगों को बर्फ़, मतलब कुछ स्टेट्स में बर्फ़ आती है, लेकिन मोस्टली तो इंडिया को ठंड और बर्फ़ से थोड़ा दूर ही रहती है। तो मुंबई में तो यहाँ है ही नहीं बर्फ़ दूर दूर तक। पर okay, so you you decided, but ऐसे घर पे बताया इस बार वाटर पार्क के तो चांटे पड़े थे, तो ऐसे थोड़ा ना चले जाओगे Mount Everest, तो बताया होगा घर पे।
<laughs> मुझे ये तो पता था कि सामने सबके तो नहीं बता सकती, और ये भी पता था कि इन लोगों से मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे एक ही व्यक्ति को पकड़ना है जो मतलब मेरे पापा, उन्हीं को,
एक ही है जो आप, आप उनके वो लाडली बन के आप उन, उनको कुछ भी करवा लेते हो आप उनसे।
तो उनको उन्होंने बहुत मेरी प्लानिंगों में मेरा साथ दिया है। वो
आपने पहली बार उन्हें बताया कि मैंने मैं Mount Everest चढ़ना है, तो उन्होंने ऐसे किया कि नहीं?
उनने <laughs> ऐसे ही किया। उनको उनको भी लगता है कि उनके यहाँ नॉर्मल बच्चा क्यों नहीं हुआ। <laughs> वो भी गांव में बोले, वो बोलते हैं मारे यार समझ में नहीं आए, तू ऐसी जगह रह के बेटा ये सपना था रे आ कहाँ से जाए, तू ऐसे सपने देख कैसे ले, क्योंकि उनको लगता है कि हम तो टीवी पे भी ये सीरियल्स या चैनल्स नहीं देखते हैं, तो तुम्हारे ऐसे ख्याल कहाँ से आ जाते हैं।
नहीं, क्योंकि इंडिया में आ, लोग सपने औकात अनुसार लेते हैं। और इंडिया में एक चीज़ होती है औकात, जो मैं हर बार बोलता हूँ, बहुत वीडियोस में मैं बोलता हूँ कि एक हमारी औकात होती है इंडिया में सबकी, एक कॉन्सेप्ट ऑफ औकात है कि तू तू सपने ले लेकिन औकात अनुसार। एंड वही तोड़ना है मुझे, वही मैंने भी तोड़ा है अपनी लाइफ में। एंड uh, मेरी भी फैमिली ऐसी मिडिल क्लास ही थी और वहाँ कोई ऐसे नहीं सोच सकता कि तो you will become a nationally known best selling author and ऐसा कुछ, मतलब you will just change everything. तो
उनकी किताबें लोग ट्रेनों में पढ़ते रहते हैं।
पढ़ते हैं और मध्य प्रदेश के गांव में भी, मतलब you know, और अंग्रेज़ी का लेखक तो कोई अभी आज तक कभी लोग कहते थे ऐसे कभी हो ही नहीं सकता, इंडिया में ऐसा होगा ही नहीं, बड़े बड़े शहरों में ही पढ़ेंगे इंग्लिश बुक।
वही वही वही।
मैं कहा नहीं, मैं तो कोने कोने में जाऊंगा। और एक तरह से अलग है आपका सपना, बट एक तरह से सेम भी है, क्योंकि आपके पापा ने कहा कि ये ये कहाँ से सपना ले रही है तू, है ना? फिर आपने क्या कहा?
आ, पहला झूठ बोला था उनको मैंने कि पापा मैं Mount Everest चढ़ जाऊँगा, हमारी सरकारी नौकरी लग जाएगी।
सो ओके।
तो उनको लगा हाँ बेटा की सरकारी, हमारे इंडिया में ऐसे ही होता है ना, सबसे सरकारी नौकरी मतलब सब कुछ मिल गया वही वाला।
हाँ।
पर उनको बहुत सारे रिश्तेदारों से छिपाना पड़ा कि एक बेटी कहाँ जाती है, क्योंकि लोगों को लगता था जैसे पापा को ताना देते थे तमाई आपकी लड़की तो पहाड़ पहाड़ जाती है, उससे क्या होता है, वहाँ तो लड़के भी होते हैं। तो मैं
लड़के नहीं होने, <laughs> लड़कों नहीं, लड़कों से सब डरते हैं, लड़कों ने गंद मचा रखा है एक तो हर जगह। हाँ।
तो वो मेंटलिटी बहुत गड़बड़ करती है। मैं कुछ, मैं, मुझे लगता है कि गांव कई दफ़ा इसलिए पीछे नहीं है कि वहाँ डेवलपमेंट नहीं पहुँचा है। गांव इसलिए पीछे है कई बार कि उन्होंने अभी भी उनका आ, सोचने का नज़रिया अभी भी नहीं बदला है, जो बहुत बदलना चाहिए।
सोचने
जो मैं जब गांव में जाती हूँ तो मैं यही कहती हूँ सबसे पहले, सोचने का नज़रिया बदलेंगे हम ऑटोमेटिकली ऊपर उठ जाएंगे।
बट देखो इंसान तो इंसान है, तो जो girls हैं आप, आप और आपके गांव की लड़कियां, when they grow up they go to college और व्हाटएवर, जो सब तो नहीं, जो भी जा रही हैं, क्रशेस तो सबको होते हैं, लड़के तो सबको पसंद आते हैं, लड़कों को लड़कियां पसंद आती हैं, ये तो मतलब एक नेचुरल सी चीज़ है, तो होता तो होगा ही, होता तो सब है, रोक तो नहीं पाया कोई इन चीज़ों से इंसान को।
नेचुरल चीज़ है।
So they can, yeah, so I think the next generation changes.
मुझे भी ऐसा लगता है।
Anyway, so you joined institute?
हाँ, मैंने फिर एनसीसी के कोटा से, क्योंकि सीट नहीं मिलती, बहुत मुश्किल से मिलती है, तो मैं फिर कोर्सेज अटल बिहारी माउंटेन इंस्टीट्यूट में बेसिक कोर्स किया, एडवांस मनाली हिमाचल प्रदेश।
वो कहाँ पे है? तो गए, भेज दिया आपको?
हाँ, पापा स्टेशन कभी छोड़ने नहीं आए, पर टीचर्स थे मेरे जो उन्होंने मुझे रेलवे स्टेशन तक भेजा, फिर मैं गई, कोर्स किया,
क्यों नहीं आए छोड़ने?
क्योंकि गाय का दूध लगाना होता है पाँच बजे।
<laughs> गाय का दूध लगा लो
गांव के जो पापा लोग होते हैं तो वो पशुओं को पालते हैं, तो उनके पशु उन्हीं के हाथों दूध देते हैं, और पाँच बजे का टाइम होता है सुबह का, पाँच बजे का इवनिंग का टाइम होता है, तो किसान का जीविका का साधन इस समय दूध है।
तो पाँच बजे निकालना चाहे आपको छोड़ के आके गाय छः बजे दूध नहीं देगी?
दूध नहीं देती है।
उसको इस टाइम है। Oh, I didn't, I, I don't know, मैंने कभी गाय रखी नहीं तो।
<laughs> ये बहुत बड़ा रीज़न होता है।
उन्होंने कहा बेटे आप, आप ट्रेन चले जाना, मेरे को तो दूध निकालना है।
<laughs> वो अभी भी बाहर बहुत कम जाते हैं पाँच बजे के बाद, वो यही बोलते हैं मेरी दूध गाय दूध नहीं देगी वरना मैं बाहर नहीं जा रहा हूँ।
ऐसे होता है क्या?
ऐसे सीरियसली होता है। <laughs>
<laughs> गाय के पास तो गाड़ी दौड़ना है।
नो, एक गांव में क्या होता है, एक ही किसानों के पास डेयरी वैसा वाला माहौल नहीं होता ना, पाँच छः गाय वो रखता है, और वो वो जब बच्ची होती है और बड़ी होती है तो वो इस पहला व्यक्ति होता है जिसको दूध को निकालता है।
आपने भी निकाला हुआ है गाय का दूध बहुत बार।
गोबर फेंका है, दूध नहीं निकाला, गोबर फेंकती हूँ मैं।
गोबर फेंकते हो? कहाँ फेंकते हो?
हमारे गो जो गोबर गैस होता है या घूड़ा होता है वहाँ पे, तो ग्वाड़े में से गोबर निकालते हैं हम लोग और फिर उसको घूड़े पे फेंकते हैं हमारे।
ओके, वो ऐसा
ने बोला कि मैं नहीं जा सकता छोड़ने, वो ना वो गाय, एक बार गाय दूध नहीं देगी तो फिर घर में पैसा कहाँ से आएगा? दूध की वजह से तो पैसे आते हैं, पैसे नहीं आएंगे तो तुम्हारी पढ़ाई आए, इसका खर्च कहाँ से दूंगा?
हाँ।
तो बहुत बड़ा रोल होता है इन सब चीज़ों को। हम परवरिश ही ऐसी होती है तो हम समझते हैं कि बहुत मुश्किल से पैसा आता है। जैसे अभी मैं एक किसान की बच्ची हूँ तो मुझे इसलिए पता है कि सारी दुनिया सो रही होती है, यदि रजाई में ज़रा सा पैर निकल जाएगा तो डाल लेंगे। किसान इस समय मिट्टी में पैर मतलब घुटनों तक पेंट करने के बाद पाइप बदल रहा होगा और वो ठंडी मिट्टी हो रही होगी, पर वो कर रहा होगा। तीन तीन साल से कुर्ता नहीं बदलते, बनियान में छेद हो चुके होते, वही पहनते हैं। तो बहुत मुश्किल से दस रुपये घर में आता है, बहुत मुश्किल से।
हम्म।
तो मुझे ये पता है कि वो
और इस सब में आपको एवरेस्ट करना है, which is very expensive, no?
Twenty five lakhs
25 lakhs चढ़ने के लिए।
चलिए
वो आपको खर्चने हैं, ये नहीं कि आपने चढ़ लिया तो आपको मिलेंगे।
ये मेरे को खर्चने हैं।
हाँ, तो ये सब भी आपने कहा कर लेंगे। पहले आप मनाली गए।
हाँ, कोर्स किया, कोर्स में ए ग्रेड आया, फिर एडवांस कोर्स के लिए एच एम आई गई, फिर कोर्स किया, फिर सिक्स थाउजेंड मीटर के माउंटेन्स को सबमिट किए। माउंट लद्दाख ही मेरा पहला एक्सपीडिशन था।
कितनी देर का होता है ये कोर्स माउंटेनियरिंग का?
वन मंथ, मतलब ट्वेंटी एट डेज़ का होता है अधिकतर। तो उसमें सब कुछ सिखाते हैं आपको बेसिक कोर्स में और एडवांस कोर्स में। और इंस्टीट्यूट है केवल पाँच जहाँ से ये होता है। तो वो सेमी कमांडो ट्रेनिंग के जैसा होता है।
बर्फ पे चलते कैसे हैं? फिसल नहीं जाओगे?
क्रैम्पॉन पहनते हैं हम, हमारे जूते होते हैं, यहाँ पे तो अधिकतर कॉफलाज यूज़ किया जाता है इंडिया में, पर जैसे मिलेट के शूज़ हो गए या दूसरे जूते होते हैं जो आपको ठंड से बचाते हैं क्योंकि माइनस में टेम्परेचर होता है।
गीला भी हो जाएगा तो वो हाँ, वो
नीचे क्रैम्पॉन पहनते हैं हम, जो बर्फ़ में जैसे छिपकली के हाथ में कैसे कांटे निकले होते हैं ऐसे समझ सकते हैं आप, तो वो क्रैम्पॉन बर्फ़ में गड़ जाते हैं, तो हम एक स्टेप स्टेप बाय स्टेप रखते जाते हैं, पर क्रैम्पॉन को भी दबा के रखना पड़ता है ताकि हम स्लिप ना हो।
हाँ।
तो भारी हो जाता है, दो दो किलो का एक पैर हो जाता है, इस ये वाला दो किलो का, इस तरफ का दो किलो का, तो आपके पैरों में जान चाहिए होती है।
नहीं तो फिर आपने किया एंड then you came.
Then फिर मैं फिर से आई, फिर ट्रेनिंग का कोई नहीं था कि रनिंग वगैरह कैसे करूँ, तो मेरा ऐसा लगता था कि मेरा फिजिकल फिटनेस घर के काम की वजह से ज़्यादा हुआ। मैं जहाँ रहती थी वो दूसरी मंजिला पे मकान था हमारा, और मेरे को हर दिन सोलह सत्रह कुप्पे पानी लेके जाना पड़ता था ऊपर। और उस समय मुझे लगता था कि मेरे को सुबह सुबह इतना पानी क्यों भरना पड़ता है। फिर एक बार रियलाइज़ हुआ कि ये मेरा वर्कआउट ही तो हो रहा है, यदि मैं इन कुप्पों से पानी नहीं भरती तो मेरे पैर इतने मजबूत नहीं होता कि वो Mount Everest चढ़ पाते। तो जाने अनजाने ट्रेनिंग हो रहा था और मैं काफ़ी फिट थी। फिर पच्चीस लाख रुपए बहुत बड़ी रकम थी मेरे लिए इकट्ठा करना, स्पॉन्सर्स ढूंढना, गांव की लड़की थी, सूझ नहीं पड़ती थी। तो पहली बार मैं तो क्या किया कि अखबार इकट्ठे कर लिए ढेर सारे, उसमें से देख लिया कि इश्तिहार किसने दिए बड़े बड़े प्रथम पृष्ठ पे, उनका नंबर नोट किया, उनको कॉल किया, पर वो भी सार्थक थोड़ी नहीं होता है। सत्रह हज़ार रुपये फिर भी थोड़ा इकट्ठा हुआ था। फिर बताया गया कि जो मंत्री लोग रहते हैं वो स्पॉन्सर करते हैं, फिर उनके घरों के चक्कर लगाए। तब मैं दो बॉटल पानी हमेशा रखती थी साथ में, एक गुड़ की चुपड़ी रोटी और एक अचार की चुपड़ी रोटी हमेशा अपने टिफ़िन में रखती थी।
और लोग भगा देते थे बहुत बुरी तरीके से। फिर सबने कहा कि अधिकारी लोग बैठते हैं वल्लभ भवन में, वहाँ जाओ। फिर मैं वहाँ गई।
ये तो मेरे को एवरेस्ट चढ़ने से भी ज़्यादा मुश्किल साउंड कर रहा है प्रोसेस,
सच में उससे ज़्यादा टफ होता है, सीरियसली टफ होता है।
है ना? यही इसलिए कह रहा हूँ आपकी climb is much tougher than any, you know, कोई स्विट्ज़रलैंड में कोई रिच फैमिली में किसी का जन्म हुआ है, उसको पेरेंट्स ने ट्रेनिंग दी, उसके पेरेंट्स ने खर्चा दिया, एंड देन ही और she went, it's not the same.
So same मेरे जो दोनों ही स्पोर्ट्स रहे वो काफ़ी कॉस्टली रहे, चाहे टेक्निकल स्कूबा डाइविंग देख लीजिए या Mount Everest देख लीजिए। टेक्निकल स्कूबा डाइविंग दस लाख का था।
You have also done that. और let's stick to this. So आपने चक्कर काटे अधिकारियों के, ये वो, फिर क्या हुआ, कहाँ से आए पैसे फिर फाइनली?
फिर फाइनली एक अधिकारी जी थे, उनका नाम एस आर मोहंती था। उन्होंने कहा ये बच्ची हर दिन मुझको वल्लभ भवन की सीढ़ी पे खड़ी हुई दिखती है। वो उनकी वाइफ के साथ थे, उनकी वाइफ को उन्होंने बताया। तो मैं कहा सर हाँ मुझे Mount Everest चढ़ना है, मैं इसलिए हर दिन जाती हूँ। और जो लोग गेट पे खड़े रहते हैं उनकी मैं हमेशा इज़्ज़त करती हूँ, क्योंकि वो लोग बताते हैं कि कौन सा व्यक्ति अच्छा है जो आपकी मदद कर सकता है। तो कभी भी जो द्वारपाल होते हैं उनसे मैंने कभी आज तक किसी भी ये मैं कहूँ कि किसी व्यक्ति से मिसबिहेव नहीं किया, उसका मुझे बहुत फ़ायदा मिला है, या मैं कहूँ अंदर से ही सब कुछ हुआ है। सो, उन्होंने फिर मेरी मदद करने के लिए कहा कि हम आपकी मदद करेंगे, क्योंकि ये एक अचीवमेंट केवल तुम्हारा नहीं रहेगा, ये मध्य प्रदेश की लड़कियों का रहेगा, क्योंकि मध्य प्रदेश की लड़कियों की स्थिति इतनी अच्छी अब अब धीरे धीरे हो रही है, पर इतनी अच्छी नहीं है अभी भी। तो बोले आप अकेली नहीं चढ़ोगी, ये पूरी मध्य प्रदेश की लड़कियाँ आपके साथ Mount Everest चढ़ेंगी, हम आपकी मदद करते हैं। फिर उन्होंने मेरे को स्पॉन्सरशिप में काफ़ी मदद की। पहली स्पॉन्सरशिप उनकी वाइफ ने ही मुझको दी थी। उन्होंने कहा था मैंने अपनी दो लाख रुपए मैंने इकट्ठे किए हैं, यदि ये दो लाख रुपए किसी बच्चे की मदद के लिए जा रहे हैं तो वो सबसे बेस्ट होगा। तो मुझे लगा कि दुनिया में अच्छे लोग भी होते हैं, कोई अपना इतनी मेहनत से कमाया हुआ पैसा ऐसे नहीं लगाता जो डूब भी सकता है। तो मैं अपने स्पॉन्सर की उस दिन से सबसे ज़्यादा इज्जत करती हूँ। फिर ट्राइडेंट ग्रुप था, उसने मुझको स्पॉन्सर किया था कि आज भी ट्राइडेंट ग्रुप बोलता है कि उनका logo top of the world पे गया है। तो कुछ ऐसे ब्रांड थे जिनको अपना प्रमोशन कराना था। फिर एमपी गवर्नमेंट ने स्पॉन्सर किया था। फिर मैं Mount Everest के लिए फाइनली निकल गई थी 2018 में।
हाँ, फिर क्या हुआ वो बताइए, वो पहली वाली जर्नी। हाँ,
<laughs> तो इजी तो नहीं होता पहाड़ के दो Mount Everest का एक्सपीडिशन दो महीने का होता है। जैसे आपने भी उड़ान उड़ानी मूवी का ना ऊंचाई ऊंचाई देखी होगी तो वो बेस कैम्प है बस। बेस कैम्प के बाद असली जर्नी शुरू होती है।
तो बेस कैंप भी काफ़ी ऊपर है।
बेस कैम्प पाँच हज़ार तीन सौ पैंतालीस मीटर की हाइट है, जो नॉर्मल होता है हम लोगों के लिए। वो तो सिर्फ बेस कैम्प होता है, जहाँ हम तो जैसे नॉर्मल जहाँ ठहरने का समझ सकते हैं आप। बेस कैम्प आप पहुँचते हो पंद्रह दिन में, कोई बारह दिन में, कोई सत्रह दिन में हम पहुँचते हैं। अलग अलग हडल्स को पार करने के बाद, एक्लिमेटाइज होने के बाद। फिर बेस कैम्प में अब के बाद हमारे दो महीने का एक्सपीडिशन होता है, जिसके चार कैंप होते हैं। और हम लोग बेस कैम्प में भी आपका हार्ट जैसे ऐसे ही पंप करता है जैसे दस मंजिला इमारत पे करता है, धक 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 कंटिन्यू। और फिर हम लोग जब जाते हैं, पहला रोटेशन होता है हमारा, टेंट लगे होते हैं, बर्फ़, नीचे भी बर्फ़ होती है, कुंभू ग्लेशियर होता है हमारा, वहाँ हम थोड़ा जमाते हैं, टेंट वहीं पे लगाते हैं, हमारा कुंभू ग्लेशियर की पूजन करते हैं, तो हम सब जाना।
कौन कौन जाता है आपके साथ? कौन कौन गया था?
बेस कैंप में जब पहुँचते हैं तब अलग अलग कंट्री के क्लाइंबर्स पहुँचते हैं, तो हम लोग शाम के टाइम डिनर सब साथ में करते हैं। जैसे मेरे साथ इटली के क्लाइंबर थे, पोलैंड के क्लाइंबर।
चढ़ते आप, आपकी टीम थी कोई शेरपा या कुछ?
टीम में फिर जब आप जाते हो अंत में आप और आपका शेरपा जाता है बस, और शेरपा मतलब गाइड, शेरपा गाइड मतलब आपसे कुछ दूरी पे आगे चलेगा बस, वो सिर्फ आपको फॉलो करना है, क्योंकि वो माउंटेन क्लाइंबर्स होते हैं, माउंटेन डॉक्टर्स बोलते हैं उनको।
बस।
सो उनको पता होता है कि कहाँ हिडन क्रेवासेस है, कहाँ अनहिडन क्रेवासेस है, कहाँ रोप फिक्सिंग है, कैसा रूट है, ये सब उनको पता होता है। सिर्फ वो आपके आगे चलेंगे, आपको सिर्फ फॉलो करना है।
ये जो पच्चीस लाख है, it's that is why it's twenty five lakh. तो वहाँ की परमिशन लेने का
सात, साढ़े सात लाख, उसके बाद शेरपा की फ़ीस चार लाख, फिर जो हमारे टेंट वगैरह होते हैं, हमारा इंश्योरेंस होता है, इन सब चीज़ों का, हमारा बेस कैंप पे फूड ले जाना भी बड़ा महंगा होता है, उसका पैसा, तो ये पूरा मिला के पच्चीस लाख होता है और अब तो बढ़ गया है।
हाँ। And what I heard is कि Everest पे एक कोटा है, उससे ज़्यादा लोग चढ़ भी नहीं सकते।
जो मैंने बताया डेढ़ सौ लोगों का पहले एक बार जो बहुत सारे परमिट इशू कर दिए, इसी की वजह से लोग खड़े खड़े मर गए थे, क्योंकि लाइन एक ही है, रास्ता एक ही है।
हाँ।
तो अब अनट्रेंड क्लाइंबर को अब परमिट नहीं देते, सिर्फ डेढ़ सौ लोगों को परमिट दिया जाता है
इन
एक सीज़न में,
एक सीज़न में सिर्फ डेढ़ सौ लोग।
साउथ साइड से और नॉर्थ साइड से। Mount Everest ऐसा है, नॉर्थ साइड से चाइना साइड से, साउथ साइड से नेपाल साइड से, तो इधर से डेढ़ सौ परमिट होते हैं, उधर से डेढ़ सौ परमिट होते हैं।
बस दैट्स वन ईयर में इतने ही लोग।
हाँ, इतने ही परमिट दिए जाते हैं। फिर आपका शेयर
तो is it difficult to get, like you have to booking you know?
Train, वही आपके सर्टिफिकेशन पूरे होने चाहिए, आपने सिक्स थाउजेंड।
नहीं जाता डेढ़ सौ या मिल जाता है?
सर इजी तो नहीं होता, कई बार क्लाइंबर्स को वेट भी करना पड़ता है। आप जैसे मैंने कोर्सेज कर लिए, सब कुछ कर लिए तो ईजी है, और कई लोग एंड टाइम तक सोचते हैं स्पॉन्सरशिप नहीं मिलती है, बहुत सारी
और वो जो सीज़न है वो Everest सिर्फ समर में ही चढ़ा जाता है
दो बार चढ़ा जाता है, पर इसका सही टाइम होता है मई के महीने का जो होता है तब।
बस, नहीं तो मौसम बहुत ख़राब हो सकता है।
वहाँ पे भी आप सोचिए सिर्फ दो तीन दिन की वेदर विंडो मिलती है जब सबमिट किया जाता है, हमेशा खुला नहीं रहता सबमिट के लिए भी, तो इसी वजह से अधिकतर क्लाइंबरों की डेथ होती है।
तो वो शेरपा आगे आगे चलता है।
हाँ, हम पीछे पीछे चलते हैं। अब रात को हम क्लाइंब करते हैं हमेशा, क्योंकि सुबह के टाइम तो सूरज की किरणें बर्फ़ पे आएंगी तो मेल्ट हो जाएगा। सबसे ज़्यादा एवलांच आते हैं दिन के समय बड़े बड़े, तो हमें रात को ही क्लाइंब करना सबसे सेफ होता है।
आई थॉट उल्टा होगा कि दिन में चढ़ो और रात को सो जाओ।
No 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 no, हम रात को क्लाइंब करते हैं अधिकतर।
तो टॉर्च से
हेड टॉर्च लगता है आगे, तो वो बैटरी भी अलग आती है जो बिल्कुल गर्म जगह पे रखना है बॉडी के पास आपको, बर्फ़ क्योंकि वो तो जमने लग जाता है। कंटिन्यू मूवमेंट रखना है आपके हाथों उंगलियों को, क्योंकि बॉडी उस माइनस टेम्परेचर में धीरे धीरे जा रही है ना, तो फर्स्ट बाइट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
तो कितना आप like how much do you walk every day?
एवरी डे जैसे हम लोग चलेंगे, आज रात की एक बजे मैं चलूँगी सबसे गले वाले मिलके, पता नहीं दोबारा आऊँगी कि नहीं आऊँगी, क्योंकि खुम्बू ग्लेशियर में डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
ओके।
बड़े लेडर्स होते हैं निशानी नुमा, जो आप ऐसे जब पार करते हो तो जिप चैप चिप चैप होता है, तो पैर ऐसे थर थर कांपते हैं आपके भयंकर वाले। और ये कि सेफ्टी रोप लगी होती है, यदि आप इसमें अधिकतर लोगों का जो होता है वो लोग सेफ्टी नहीं लगाते, क्रिवास में गिरता है, तो क्रिवास में गिरने की वजह से मौत।
पास क्या है ज़रा लोगों को बता दीजिए।
क्रिवास जैसे दो अ, एक जगह पे खाई नुमा दरार बन जाती है,
अच्छा, तो गहरा गड्ढा यू कैन
गड्ढा, बड़े बड़े क्रिवासेस होते हैं माउंटेन्स पे जिस पे लेडर लगे होते हैं निशानी नुमा, जिसको पार करते हैं हम। तो एवरेस्ट मूवी में आप देखा भी होगा एक लेडर लगा निशानी नुमा दिखता है। तो क्रिवास में व्यक्ति गिरता है तो उसकी मौत हमेशा हाइपोथर्मिया से ज़्यादा होती है, क्योंकि आप जैसे आपने बर्फ़ हाथ में ली तो पिघलती जाती है, वैसे बॉडी उसमें गिरी तो मेल्ट होती जाती है, आप नीचे जाते जाते हो नीचे जाते हो, जब तक आपको निकालते तब तक आपको हाइपोथर्मिया हो चुका होता है। या फिर एकदम आप गिरते हो तो इतना शार्प होता है कि आपकी पीछे वाली स्किन और आगे वाली स्किन एकदम आ जाती है, तब कि आते पूरी बाहर आ जाती, तो बहुत रिस्की होता है क्रिवास को पार करता है।
और उस पर बस एक सीढ़ी लगी हुई है और उस पर आपको करना है।
पैर कांपते हैं थर थर, डर लगता है, सबको लगता है। और यहीं से जो अधिकतर क्लाइमर है वो पलट के आते हैं। यही मेंटल चैनल पहाड़ पे माउंटेन्स पे अधिकतर आपकी थर्टी परसेंट जो है वो फिजिकल फिटनेस काम आती है, सेवेंटी परसेंट मेंटल स्ट्रेंथ काम आती है वहाँ पे।
वही मैं आपसे, वही मेरे व्यूअर्स के लिए और मेरे लिए भी बेनिफिशियल है कि हम किसी चीज़ के लिए ट्राई कर रहे हैं लाइफ में, कोई बुक लिखना चाह रहा है, कोई बिजनेस जमा रहा है, कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, और ये मौत की सीढ़ी एक आ गई where it's just too difficult, you know, ऐसे लग रहा है होगा ही नहीं, and you want to quit and turn around.
Yeah.
आपने सीढ़ी पार की, व्हाट डज इट टेक, क्या क्या लगता है दिमाग में, and how can people do this in their life जब उनकी लाइफ में वो एवरेस्ट वाली सीढ़ी आए तो?
अ, <laughs> मैंने एक लाइन हमेशा अपनी दीवार पे लिख रखी है घर पे कि लौट के जाकर करेंगे क्या। आप कर रहे हो, आपका मन उसी समय सबसे ज़्यादा कहेगा, शरीर भी कहेगा, मन भी कहेगा, दिमाग भी कहेगा पलट जाओ। तो उस समय अपने आप से पूछना कि लौट कर जाके करोगा, करोगे क्या। तो वो जब आपके मन में बोलेगा ना कि इससे अच्छा थोड़ा और आगे बढ़ जाता हूँ, पैर भी कांपेंगे, सब कुछ होगा, तो वो प्रश्न पूछिएगा लौट कर जाके करूँगा क्या, वो बूस्टअप देता है।
लौट के जाके करोगे क्या?
हाँ,
If you, if you quit then what?
Then what, guilty, ग्लानी, ताने,
You want it so badly and if you quit, फिर what, what do you want then in life?
रास्ता आपको हमेशा जीवन भर दिखेगा कि वो कर लेता तो वो कर लेती, यार वो क्यों आ गया, मैं किस लिए आ गया, मैं कर लेना चाहिए था मुझको। तो वो गिल्ट बहुत गंदा होगा।
So whatever people are trying in life, it will get tough, it will get scary, but um, लौट के आके करोगे क्या? So nicely put. Okay, and then so you cross that, and then so रात के एक बजे चले, कब तक चलते रहते हो?
कंटिन्यू, क्योंकि वुमेंस को ज़्यादा प्रॉब्लम आती है माउंटेन्स पे, हमारे हार्मोन्स ज़्यादा चेंज होते हैं, हमको पीरियड्स भी आते हैं ज़्यादा, हो सकता है दो महीने तक कंटिन्यू आते रहें, तो हम वीक ज़्यादा हो जाते हैं, हार्मोन्स बहुत तेज़ी से चेंज होते हैं।
I did not know that. Okay,
आपको मन करता है कि आप चिंपांजी की तरह चलो, क्योंकि आपको रेशेज़ हो चुके होते हैं। और हम लोगों का जो डाउन सूट होता है उसकी एक बार चेन लग जाती है, हम लोग सीट हार्नेस पहन लेते हैं एक बार तो निकलता नहीं है, तो वो बहुत प्रॉब्लम होता है। तो गर्ल्स क्या करते हैं, वो कम पानी पीते हैं, जो कि डिहाइड्रेशन का सबसे बड़ा रोल होता है महिलाओं पे, वही ज़्यादा सबसे ज़्यादा असर करता है वहाँ पे। पर अब आपको कंटिन्यू चलना है क्योंकि पीछे भी लोग आ रहे हैं, रुकना नहीं है, कभी भी ऊपर से कुछ भी बड़ा सा एवलांच आ सकता है। स्लो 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 आपका शरीर बोलेगा नहीं हो रहा है, फिर भी आपको एक एक पैर उठाना है। तीन सांसें में आपको बॉडी को रिलैक्स करना है हमेशा, एक दो तीन, फिर आप थके, फिर आपको कंटिन्यू चलना है, चलना है, चलना है। फिर आप सुबह पहुँचते हो रात मतलब नौ बजे दस बजे,
चलते रहते हो आठ नौ घंटे?
तो कभी ग्यारह घंटे, कभी बारह घंटे, तेरह घंटे, आपकी स्पीड पे डिपेंड करता है। जूते हैं दो दो किलो के, छत्तीस किलो का बैग है आपके पीछे।
वाह।
खुम्बू कफ मतलब बहुत ठंडी हवा होती है, वो ठंडे भी हाथ ठंडे हो जाते हैं। और कभी बड़ी बड़ी पिलर नुमा दीवारें होती हैं आपके आसपास बर्फ़ की, लेडर तिरछे वगैरह लगे होते हैं। वो बहुत टफ टाइम होता है, आपको लगता है आप इसको बस पार कर लो कैसे भी, पॉपकॉर्न की तरह बर्फ़ है, आपके दिमाग में कुछ नहीं दिखता होता, सिर्फ रास्ता दिख रहा होता है। और वहाँ पहुँचते हो camp one, six thousand one hundred metre, जो थोड़ा सेफ़ आता है कि अब हम सही पहुँच गए।
कहाँ पहुँचते हो?
कैंप वन इसलिए सेफ़ हो जाता है थोड़ा पहुँचने के बाद कि बड़े बड़े एवलांच दिन के समय आते हैं जब हम पहुँचते हैं, तो वो क्रिवासेस में गिर जाते हैं, तो एवलांच आपके पास तक नहीं आते, तो आप थोड़ा सेफ़ हो महसूस करते हो अपने आप को। और टेंट लगाते हो, वो ऑलरेडी डिहाइड्रेशन हो चुका होता है, होंठ सफ़ेद पड़ चुके होते हैं आपके, यूरिन का कलर रेड हो चुका होता है। अब आपको बर्फ़ खोदना है, पिघलाना और वो पानी पीना है, क्योंकि इस एल्टीट्यूड पे डाइजेशन सिस्टम तो काम नहीं करता प्रॉपर, तो आपको सिर्फ सूप पीना है। तो आप सूप पीते हो, पानी पीते हो, अपनी बॉडी को हाइड्रेट करते हो।
तब ऐसे क्या लग रहा होता है? तब लग रहा होता है मैं पागल थी जो ये कर रही हूँ, या ऐसा लगता है कि नहीं मज़ा आ रहा है? मतलब I am just trying to understand mental state क्या है तब।
मेंटल जीवन को मैं तीन चार बार दोहरा चुकी होती हूँ उस समय। ना फ़ोन होता है, ना बात करने वाला कोई होता है, बात नहीं कर सकते क्योंकि एनर्जी इतनी नहीं है। और आप जीवन में समझ चुके होते हो कि अब आप किस लिए पैदा हुए हो, यहाँ आप कितना समय बर्बाद कर रहे हो, जब आपको वो मिनट टू मिनट कभी कभी तो बीतता नहीं और कभी कभी ऐसे ऐसे बीत जाता है। तो जीवन तीन बार रिपीट, तीन चार बार रिपीट हो चुका था मुझको, तो बचपन से लेके पूरा। और आसपास के लोग जिन चीज़ को लोगों को चेहरे तक मैं भूल गई थी, वो भी याद आ रहे थे कि ये सब्जी वाले भैया थे, ये दूध वाले भैया थे, इससे माफ़ी मांग लेना चाहिए था आने से पहले, इसको थैंक यू बोल के आना चाहिए था आने से पहले, ये सब चीज़ें दिख रही होती है।
सब आ रहा होता है।
Okay, and then then you keep going the next day, you sleep there.
हम रात रुकते हैं वहाँ पे और उस एल्टीट्यूड पे आपके सेल्स मरना शुरू हो जाते हैं। हमारी बॉडी सेल्स से मरी है, बनी हुई है, तो हम जितने एल्टीट्यूड पे जाते हैं हमारे सेल्स मरने लग जाते हैं। तो बॉडी पहले फेट खाती है, मसल्स खाती है, धीरे धीरे आपको खा रही होती है। हम वो रात रुकते हैं एक्मेटाइजेशन के लिए, पर वहाँ हेडेक बहुत होता है। कैंप वन में आपको बहुत खतरनाक हेडेक होता है क्योंकि आपका बॉडी अडेप्ट कर रहा है उस जगह को। जैसे मौसम के बाद कैसे सर्दी जुकाम सब एक साथ होता है, तो काफ़ी टफ होता है, पर धीरे धीरे शरीर अडेप्ट कर लेता है। तो सिखाता है प्रकृति आपको कि कठिनाई आएगी, पर आप उस इतनी कठिनाई वाली जगह पर भी ढल जाएगा आपका शरीर। फिर हम वापस आते हैं रोटेशन करने के बाद, फिर दो दिन रुकते हैं थोड़ा बेस कैंप पे, थोड़ा घूमते हैं करते हैं, फिर अगला रोटेशन होता है। अगले रोटेशन में अब हमको कैंप टू जाना है थोड़ा सा और, फिर हम कैंप वन पहुंचते हैं, उतना ही बारह घंटे चलने के बाद एक घंटे के लिए बैग रखेंगे, फिर कैंप टू जाएंगे। कैंप टू मतलब आपका मेंटल मतलब लेवल हिला के रख देता है कैंप टू, क्योंकि वो दिखता है आपको पास, पर उसका रास्ता zig zag zig zag zig zag zig zag zig zag, तो वो चीज़ ज़्यादा खतरनाक होती है जो दिख रही होती है और आप पहुँच नहीं पा रहे होते हो, क्योंकि वो यही है जिग जैग। एक, एक मन करता है यार भाग के क्यों नहीं चला जाता यहाँ तक, और वो zig zag zig zag zig zag zig zag. शाम की सात बजे आप वहाँ पहुँचते हो। कैंप टू में समझ में आता है कि कितने लोग जा पाएंगे Mount Everest, कितने नहीं जा पाएंगे, क्योंकि यहाँ, यहाँ के बाद बॉडी अपने असली रंग दिखाती है। लोगों को का पेट, पेट का एसिड बाहर आ जाता है, एक्मेटाइज नहीं होता, वोमिटिंग होती है बहुत तेज़, बहुत तेज़ हेडेक होता है, कुछ लोगों को खून की उल्टियाँ भी होती हैं। तो कुछ लोगों का सिर्फ यहीं तक है कि हेलो रेस्क्यू किया जा सकता है, वो हो जाता है। फिर वहाँ खाना और कम खाने का मन करता है। और मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, हम कहते हैं ना कभी कभी खुशबू कितनी आकर्षित करती है किसी की, परफ्यूम लगाते और कोई गुजर के चला जाता होगा तो वो आती है। कैंप टू में जिस जिस चीज़ की मैंने स्मेल ली थी वो मैं कभी खा नहीं पाती हूँ। मैं मैगी नहीं खा पाती हूँ कभी भी, मैं टोमेटो सूप नहीं पी पाती हूँ। यदि कोई आप मेरे बगल में वो बताता है मैगी, तो मेरे को वो स्मेल सीधा कैंप टू के उस डिफ़िकल्टीज़ को याद दिला देती है।
Wow.
तो अब मैं मैगी नहीं खा पाती हूँ, टोमेटो सूप कोई मेरे पास लेके आता है तो मैं तुरंत दूर चली जाती हूँ, क्योंकि मेरे को मेरा दिमाग वो एकदम एकदम तुरंत उस समय याद दिलाता है कि क्या टफ टाइम मैं बिता कर आई हूँ। तो खुशबू में भी ऐसा असर <laughs>
तो टमाटर इतने पसंद है। Sorry, I couldn't have that. Okay, so camp two and then you stay there to acclimatize.
आते हैं और फिर वापस आते हैं। अब हमारा कैंप थ्री का रोटेशन होगा, इसीलिए दो महीने लग जाते हैं।
दो महीने पूरे लगते हैं।
हाँ सर, पूरा एक minute,
Base camp to Everest is two months and you are just living in the mountains.
two months base camp.
वही कपड़े पहने रहो,
No no no, हम लोग वेट वाइप्स कर लेते हैं। हमारे बालों में थोड़ी जुएं हुए हो जाती हैं वैसे तो, पर हम फिर भी मैनेज कर लेते हैं।
जुएं वहाँ भी आ जाती हैं।
वो कैप वगैरह बंद रहता है ना,
नहीं पर फिर भी यार इतनी ब- एवरेस्ट पे भी जुएँ रह रही हैं मतलब।
लोगों के सिरों में हो जाती है क्योंकि थोड़े हाइजीन नहीं रहते हैं इतना, हाइजीन मैनेज नहीं होता है।
हाँ।
और हमेशा आप अपने पोटी बैग साथ में कैरी करके लेके आते हो क्योंकि माउंटेन्स पे आप पोटी नहीं कर सकते ना, आपको सिर्फ यूरिन कर सकते हो।
हाँ।
तो यदि आप रियल माउंटेन हो, आपने माउंटेनियर हो, आपने ट्रेनिंग की है, तो आप ज़रा सा पन्नी का पैकेट भी वहाँ नहीं फेंकोगे और साथ लेकर आओगे। तो हम लोग हमारा पॉटी बैग भी साथ में कैरी करके लेके आते हैं, तो थोड़ा गंदा गंदा सा हो जाता है, मतलब नॉर्मल लोगों को लगता है।
हाँ। आई मीन या तो दो महीने तक का you are carrying with you.
No, base camp में आने के बाद उसको खाली कर देते हैं, जब ऊपर जाते हैं तब।
तो बार बार बेस कैंप आना है।
ये एक्लिमेटाइजेशन का टाइम चल रहा है।
Oh, so you do base camp, then you go to camp one, camp two, then come back to base camp. वो सिर्फ प्रैक्टिस थी एक तरह से, एक तो आपकी बॉडी acclimatization means getting accustomed to it, या okay, and then you go to again same thing.
Yes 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 sir
ये करना ही है, सीधा नहीं ऊपर और जा सकते हैं।
अब जा सकते हैं बिल्कुल, इसीलिए आप कहते हैं ना लाइफ में कोई शॉर्टकट नहीं है, स्टेप बाय स्टेप ही जाना होगा आपको।
तो ऐसे हाँ,
और आपका बॉडी एक्लिमेटाइज करता है, वैसे आपका दिमाग, आप स्टडी जो आप करते हैं, एकदम तो किताब लिखी नहीं जाएगी जैसे आपने किया होगा। आज इतनी प्रसिद्ध किताब है आपकी सब दूर, उससे पहले आपने ना जाने कितनी छोटी-छोटी किताबें खुद के पास रखी होंगी, वो लिखी होंगी, तब जाके बड़ी-बड़ी किताबें सबके पास पहुँची हैं। तो ऐसा ही माउंटेन्स का है सर
तो जब एक like you just keep doing it, it's part of the routine.
Acclimatization period. तो अब हम लोगों को कैंप थ्री जाना है। कैंप थ्री मतलब सबसे डेंजरस, 7900 मीटर, यहाँ से डेथ जोन शुरू होता है। इसके बाद आपके पास ऑक्सीजन नहीं है। तो कैंप थ्री मतलब एक, कभी-कभी 120 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चलती हैं वहाँ टेंट में। वहाँ सबसे ज़्यादा चिलबिलिंग होती है हाथों में, मतलब फर्स्ट बाइट की पहली स्टेप कैंप थ्री में सबसे ज़्यादा होती है हवा की वजह से। हम कैंप थ्री टच करके वापस आते हैं। अब होता है सबमिट पुश, जो सबसे डेंजरस है।
वो क्या है?
सबमिट पुश मतलब कैंप थ्री के बाद आपको सीधा सबमिट पे जाना है, मतलब
ये तीन दो महीने बाद आई है।
अब आपके लास्ट वाला महीने का अंतिम वाला पड़ाव है जो सबमिट पुश कहलाएगा, जब आपने देखा कि वेदर विंडो कब अच्छी है।
और इस दो महीने में आप बेस कैंप में जब आते, बेस कैंप में सब कुछ है, फ़ोन वोन सब है वहाँ,
वाईफाई है, आपका फ़ोन वोन चल जाता है पर थोड़ा ऊपर जाने के बाद। पर मेरे शेरपा ने कहा था कि बात मत करना, तो मैं नहीं करती थी बात।
क्यों?
उसका कहना था लोग फोकस भटक जाते हैं, तो मैं कम बातें करती थी। मेरा एक का दो बार ही बात हुई थी मेरे घर पे, बाकी नहीं हुई थी।
फोकस भटक जाता है तो मतलब it's something that can be applied to real life other, मतलब नॉन एवरेस्ट परस्यूट्स ऑल्सो, कि अगर आप बहुत एक जोर की पढ़ाई कर रहे हो या जोर की बिजनेस जगा रहे हो तो ज़्यादा इधर उधर लोगों से बातें बूतें मत करो।
इतने लोग कीमती हैं क्योंकि एक तो महंगा बहुत होता है। तो उस समय मुझे समझ में आता कि मेरे सबसे प्राथमिक लोग कौन है। तब मैं किसी भी व्यक्ति से बात नहीं करती थी क्योंकि नौ रुपये में एक फ़ोन हो रहा है, एक मिनट बात हो रही है, तो मुझे पता है कि कितने कौन महत्वपूर्ण लोग हैं उनसे बात करना है। तो एकदम छाट छाट देता है जीवन आपको।
इस summit push happens and then that day are you very excited कि अब होने वाला है, और are you feeling very tired या what tired scared?
टफ लगता है, बहुत टफ लगता है। जैसे ऐसा लगता है पता नहीं वापस लौट के आएंगे कि नहीं आएंगे, तो वो काफ़ी टफ टाइम होता है। तो हम लोग फिर से निकलते हैं कैंप थ्री के बाद। अब डेथ जोन, मतलब आ, इसके बाद सप्लीमेंट ऑक्सीजन यूज़ करेंगे, बॉडी में एनर्जी होती नहीं है, और इसी के बाद डेड बॉडीज़ आपको दिखना शुरू होती है।
This is I have heard this कि वहाँ एवरेस्ट पे लो, जो लोग मर गए उनकी डेड बॉडीज पड़ी हुई हैं। What is that like? पहली आपने जो बॉडी देखी कैसा था, मतलब what was that like for you? जो पहली डेड बॉडी आपने मतलब ऐसे
सो माउंटेन्स पे गार्बेज इस, इसी चीज़ का सबसे ज़्यादा है। साढ़े तीन सौ से ज़्यादा डेड बॉडीज़ है Mount Everest के ऊपर। उनका सामान भी है, उनके टेंट भी है, वो भी हैं। तो ग्लेशियर हर बार मूवमेंट करता है, नई नई डेड बॉडीज़ निकल के आती है। आप उनके बगल से क्रॉस करोगे, कई बार ऊपर से क्रॉस करोगे। जब मैंने पहली बार देखा था तो एवरेस्ट के बाद पहले ही लबू लोत्से का कैंप फोर आता है, तो वहाँ एक क्लाइंबर था जो ऐसा लगा था कि थका हुआ है, लेटा हुआ है। हम लोग पास से गुजरे तो उसके चेहरे पे बैग रखा हुआ था और सामने देख रहा था ऐसे। तो दाई ने बोला ये डेड बॉडी है, इसको पार करो। और उसके बंधे हुए हाथ थे जिसको ऊपर से हम पार करके गए थे।
ऊपर से मतलब ऐसे
रास्ता वही है। तो उसकी डेड बॉडी के उसे वैसे हाथ बांध करके रख डाल दिया, उसका चेहरा कुछ भयानक ना दिखे इसलिए उसके चेहरे के ऊपर उसी का बैग डाल दिया था, पर उसका चेहरा ऐसा तिरछा था, तो जो भी क्लाइंबर इधर से जाएगा उसको उसकी डेड बॉडी दिख रही होगी ना। तो वो मेरे लिए काफ़ी टफ टाइम था, क्योंकि मैं बाद में पहुंचने के बाद भी मेरे को उनके जूते, उनके कपड़े वो दिख रहे थे आंखों के सामने, और लग रहा था कि इनकी जगह अपन भी तो हो सकते हैं ना, ऐसा फील हो रहा था। था कि उससे पहले मैंने थोड़ा किसी के हाथ दिख रहे, किसी के पैर दिखे हैं, बहुत पुरानी डेड बॉडी देखी, पर वो बिल्कुल नया क्लाइंबर था जिसका डेथ दो दिन पहले हुआ था। वो मेरे लिए काफ़ी हिला देने वाला फीलिंग था। हम फिर उसको पार करते हैं और ऐसे कई दृश्य हमको दिखते हैं जिनको हम पार करके जाते हैं। फिर कैंप फोर पहुँचते हैं जिसको डेथ जोन कहा जाता है। कैंप फोर में आप लोग हमारा temperature minus fifty two, minus fifty seven पहुँच जाता है, जहाँ आपको कंटिन्यू मूवमेंट रखना है, नहीं रखोगे तो फर्स्ट बाइट की वजह से उंगलियां कट करनी पड़ेगी, कान कट करने पड़ेंगे, नाक कट करना पड़ेगा, तो ये काफ़ी टफ हो जाता है। फिर इसके बाद होता है सबमिट पुश, जो आपको अट्ठारह घंटे कंटिन्यू चलना है, और इस समय तक आपके शरीर में बिल्कुल भी जान नहीं बचती है। मतलब ऐसा लगता है आप बूढ़े हो चुके हो। जो बूढ़े लोग बोलते हैं ना करार नहीं है, तो वहाँ महसूस होता है आपके शरीर में कि आपके पास करार बचा ही नहीं है। चार दिन हो चुके हो तो बिना खाए, पानी जम चुका होता है जो पीने का आप लाए हो, पानी का ऐसा तलब लगता है कि बर्फ़ उठा के पी लो, और आपके आसपास डेड बॉडीज़ का हब है समझ लो, और वहीं आपका टेंट लगा हुआ है। आपको पता है इनमें से हो सकता है आप एक क्लाइमर हो, पर आपको अब सबमिट पुश के लिए जाना है, तो वो काफ़ी टफ हो जाता है, मतलब मेंटली, फिजिकली सब कुछ।
How do you keep going in this? कैसे कैसे लगे रहो इसमें?
आ, वही लौट कर आके क्या करेंगे, अब आ, कर लिया आपने, शुरू कर दिया तो करना तो आपको पड़ेगा। तो पर ज़रूरी नहीं है। मैं जब जो मेरे साथ ख़तरनाक हुआ था 2018 में कि मैं केवल Mount Everest से 700 मीटर दूर थी।
हाँ टेल मी अबाउट दैट. हाँ, तो आप फाइनल पुश में थे, फिर एग्जैक्टली क्या हुआ?
सो 2018 में जो हुआ था कि आ, हम लोग 8100 मीटर पे थे और
ये आपका फाइनल समिट पुश चल रहा है अठारह घंटे वाला, तो काफ़ी घंटे आप चल चुके हो और 8100 मीटर पहुँच चुके हो, मतलब वो 700 मीटर आ गया, मतलब 90% हो गया।
या।
हाँ,
बिल्कुल। ढाई घंटे बचे थे बस सबमिट में। दाई ने बोला कि हम स्लो चल रहे हैं बहुत बहनी, यदि हम सबमिट कर लेंगे तो हम ज़िंदा नहीं बचेंगे। तुम्हारा तो फिर भी कुछ नहीं, मेरे तो बाल बच्चे हैं,
जिंदा क्यों नहीं बचोगे?
क्योंकि हमारे पास इतनी ऑक्सीजन नहीं बची थी, हमारे पास इतनी एनर्जी नहीं बची थी। मेन था ऑक्सीजन नहीं थी इतनी, इतना हम लोग कैलकुलेट करके चलते हैं। ऑक्सीजन की भी बॉटल पाँच होती है ना, तो हम लोग उसको भी कैंप थ्री के बाद मैनेज करके चलते हैं। बहुत ज़ीरो पॉइंट फाइव पे लेते हैं, कभी ब्रीथ, कभी वन पॉइंट पे लेते हैं। तो दाई ने बोला कि वापस नहीं आएँगे बहनी, एक ही है कि यहीं से लौट के चलते हैं। मतलब एक मन कह रहा कि पहुँच गए, करना है मेरे को, और दूसरा शेरपा बोल रहा है कि नहीं मर जाएँगे दोनों। फिर मैं नहीं मान रही थी तो उसने बिठाया एक बार सांस लेने के लिए, सांस लो मेरी बात सुनो। उसने बोला कि पहाड़ वहीं है, ऐसे बोला, पहाड़ वहीं है, ज़िंदगी रही तो दोबारा जाएँगे, पहाड़ ही नहीं है, मतलब ज़िंदगी नहीं रही तो कौन सा पहाड़।
हाँ,
और मैं मना कर रही, पर दाई ने मेरे को समझाया, फिर उसने मेरे को गले लगाया। रोना तो आ ही जाता है ना कि आपको 700 मीटर दिख रहा है, आपने बड़ी मुश्किल से पच्चीस
आप रोए वहाँ पे at that super cold place. हाँ,
आ जाता है कि दिख रहा है और पलट कैसे पीठ दिखा के आप आ रहे हो ना। और वै-, वैसे हम पलट के आ गए थे
तो वापस बेस कैंप आए, फिर बारह घंटे वापस वॉक ऑफ शेम जिसे कहते हैं, मतलब वापस आ रहे हो कि सोच के उस टाइम पे क्या लग रहा था?
बेस कैंप आए।
Because you you knew now in some ways there was a failure and then you to walk back. वो वॉक भी आसान नहीं है ना वापस, वो भी तो कोई ऐसा थोड़ा ना कि सैर करते हुए आ गए, उसमें भी स्ट्रगल है आने में।
हाँ,
पर आप आप और अब आपको पता है कि आपने समिट भी नहीं मिलेगी और अब ऐसे करना है, तो वो कैसी एक फीलिंग होती है? That was a feeling of failure. Failure में भी एफर्ट करना है,
बहुत गंदा और बहुत ख़तरनाक, बहुत ही ख़तरनाक, मतलब दिख रहा था 700 मीटर, वो आई ए एस के एग्ज़ाम में पॉइंट वन नंबर था ये।
हाँ, कि वो वो नहीं है। Can you go back to the base camp and try the thing again? No,
No, it's not possible ना, वेदर विंडो ही केवल दो दिन का है, आपका बॉडी में एनर्जी नहीं है, मर जाओगे आप ऐसे भी, नहीं हो सकता पॉसिबल, हो ही नहीं सकता, नहीं।
एक शॉट है, हो गया तो हो गया, नहीं तो नहीं।
फिर, अ, बहुत गंदा लग रहा था, बट हम जैसे ही पहुँचे तो पता चला कि अखबारों में तो छप गया कि मध्य प्रदेश की पहली लड़की ने Mount Everest सबमिट कर लिया,
अरे हाँ,
क्योंकि सबको लग रहा था ना कि केवल चार घंटे की बात है, हो ही जाएगा। सब दूर छप गया था, बड़े-बड़े अक्षरों में, बड़े-बड़े हेडिंग्स में, सभी अखबारों में।
हाँ,
तो वो वो टफ ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा टफ टाइम था कि कैसे करूँ, गिल्ट बोल रहा है मन, दो ख़राब मन काम कर रहे हैं, एक मन बोल रहा है कि हाँ बोल दो बोल दो, सब छाप ही दिया, दूसरा मन कह रहा है कि गिल्ट में मर जाओगे। फिर फाइनली जो दूसरा मन था, अच्छा वाला मन, वो जीत गया।
सो अखबारों में भी आ गया you climbed it, you know you didn't climb it but almost आप पहुँच ही गए थे। व्हाट मेड यू से कि नहीं आके बोलना है कि नहीं हुआ मुझसे? क्योंकि किसी को पता नहीं लगता, जैसे आप कह रहे हो, हमें नहीं पता लगता, हमें कैसे पता?
गिल्ट, आत्मग्लानि, आपका दो मन होता है उस समय भी, आपका इतना गंदा आत्मग्लानि हो रहा होता है कि नहीं गलत है, गलत है, गलत है, गलत है, क्योंकि पहाड़ ने बदल दिया था मुझको। मैं पहले ईर्ष्यालु लड़की थी, बहुत ईर्ष्यालु लड़की, मैं किसी और को देखती थी मुझको लगता है यार ये कैसे आगे बढ़ रहा है, इसको कैसे डैमेज करूँ, क्या करूँ। और बहुत सारी चीज़ें थी जो गंदी थी मेरे अंदर, जो पहाड़ ने बिल्कुल एकदम बदल दी थी। उसके बाद मैं अलग ही हो गई थी, क्योंकि पहाड़ बहुत कुछ दिखा चुका होता है ना आपको, कितना टफ लाइफ है, कैसा है। तो ये तो फालतू चीज़ें लगती है जो हम यहाँ लड़ रहे होते, कर रहे होते। मुझे सबसे ज़्यादा पहाड़ पे पता है किस चीज़ की याद आती थी? ये आपके पास लग्जरी सा बिस्तर है, आपके पास ठंड नहीं लग रही है आपको, आपके पास इतना अच्छा खाना है, घर है। मुझे ये याद आता था सबसे ज़्यादा। तो मुझे लगता था कि हम क्या पहाड़ों पे खतरनाक ज़िंदगी जी रहे हो और आप लोग कितनी राजा जैसी ज़िंदगी जीते हैं और हम भूल चुके होते हैं। पहाड़ ये समझा देता है आपको कि हम कहाँ लड़ाई झगड़े में लगे हैं, कितनी कैसी बातों में लगे रहते हैं और कितना कुछ अच्छा भी तो है। तो मैंने लिख दिया था, क्योंकि मैं बदल अभी भी वैसे ही है, मैं किसी से अब ईर्ष्या नहीं करती, मैं अपनी लाइन बनाती हूँ, दूसरी लाइनें खड़ी करती हूँ, बस किसी से कुछ नहीं है। तो वहाँ मैंने लिख दिया था कि नहीं मेरा 700 मीटर सबमिट नहीं हुआ। तो जो लोग तारीफ़ कर रहे थे सबसे पहले वही बुराई कर रहे थे, फिर वो झेलना कठिन था। ये मेरे लिए पहली बार था कि क्रिटिसिज्म बोलते हैं ना आपकी इंग्लिश में, क्या कहते हैं उसको, वो मेरे लिए मेरी लाइफ का सबसे गंदा वाला पहली बार था। सब तरफ से ताने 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 तारे आ रहे, अच्छी गंदी गंदी सी बातें सुनने को मिल रही। पापा मम्मी ने बड़ी मुश्किल से भेजा, उनके पास गाँव में लोग पहुँच गए, तुम्हारी छोरी ने देखो लिखवा दियो और अब वो गई नहीं, मात्र 700 मीटर नहीं गई आपकी बच्ची। उनको कैसे बताऊँ 700 मीटर क्या होता है पहाड़ों पे, कैसे एक्सप्लेन करूँ।
हाँ।
तो
अच्छा, उनको लगता था सात सौ मीटर चलना है। <laughs>
उनके पास 700 मीटर क्या होता है पहाड़ों पे वो तो मैं जानती हूँ ना। फादर मतलब मेरे पापा का एकदम चेंज हो गया मन कि तुमने बेटा हमारा इतना वो करा दिया, नाम खराब करा दिया।
फिर वाटर पार्क वाला।
<laughs> उनको कहना यह था कि लोग ताना घर आके दे रहे हैं, उनके जीवन में तो उनने पहली बार देखा ना कि लोगों को तो मौका मिल गया था, वो घर आके बोल रहे थे देखो तो आपकी बेटी ने 700 मीटर नहीं किया, इतना बुरा छप गया, वो ऐसा लिख रही है, बोल रही है। फिर मैं गाँव गई फिर से कुछ समय के लिए और वहाँ मैं बदल गई कि अब फिर से घर तो नहीं बैठना है, या तो पागल हो जाऊँगी मैं, वरना सोच सोच के कि वही हो रहा है, वही हो रहा है, वही हो रहा है। शरीर एकदम वीक था। तो मैंने अपने टीचर से बात करी, जो आप कहते हैं मेंटर होना बहुत ज़रूरी है जीवन में। जब आपका सबसे कठिन टाइम आता है तब आपके जीवन में मेंटर होना बहुत ज़रूरी है।
आपकी जो बातें ये नॉर्मल व्यक्ति के लिए इतना फ़र्क नहीं करेंगी, पर कोई व्यक्ति यहाँ हताश होगा, कुछ होगा, उसके लिए आपके शब्द बहुत मायने कर जाते हैं, जीवन बदल देते हैं ये शब्द। कोई से कान में शब्द ऐसे पड़ जाते हैं कि वो आपको सोचने पे मजबूर करते हैं कि घर बैठ के क्या करेंगे, फिर से शुरू करना है। बस इतना ही काफ़ी होता है जीवन को बदलने में। मेरे सर ने भी बोला कि घर बैठने से कुछ नहीं होगा, तुमको वही गिला जीवन भर। तो मेरा मन तो ये होगा तब मैं ख़त्म करती हूँ बस ऐसा वैसा। तो उन्होंने कहा नहीं, डायरी में लिखो क्या कमी रह गई थी। मैंने लिखा कि मेरा शाकाहारी थी तो मैंने इंडियन फूड वहाँ पे नहीं मिल रहा था, तो मैं प्रॉपर डाइट नहीं खाई बेस कैम्प में, तो मैं कमज़ोर हो गई बहुत। मैंने लिखा कि मैं मेंटली फिट थी, फिजिकली फिट नहीं थी, मेरे को तैयारी से जाना है अगली बार। और फिर से सबने मना किया और मैं अटल बिहारी इंस्टीट्यूट में फिर से ट्रेनिंग पे पहुँच गई थी। बट वहाँ कुछ और लिखा था कि चार जुलाई दो हज़ार अठारह को मेरे विलियर के हाथ विलय छूटा, आर्टिफिशियल वॉल क्लाइंबिंग में कर रही थी और मेरा बारह फीट से फॉल हुआ। और चार जुलाई दो हज़ार अठारह को मेरी ये रीढ़ की हड्डी तीन जगह से टूट गई थी, तीन हेयर लाइन फ्रैक्चर हो गए थे मेरे को। तो पापा को सबसे पहले फ़ोन किया था हमने, तो उन्होंने कहा था घर मत आना बेटा, तीन महीने घर रहेगी, पता नहीं लोग क्या क्या बातें करेंगे, क्यों अब इनकी बच्ची तीन महीने बिस्तर पे है, तेरे को जहाँ जाना है वहाँ जाना, बस घर मत आना। तो वो लाइफ का जो आपने कहा था ना डिप्रेशन वाला टाइम, शायद वो मोमेंट मेरे लिए था कुछ तो कि क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, किस जगह जाऊँ, किसको बोलूँ। फिर मेरे को लगा कि जो लोग अभी तक तारीफ़ करते थे मेरे चेहरे की, उन लोगों को मैसेज किए थे मैंने, मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई है, कोई मदद कर सकता है क्या। एक व्यक्ति ने मैसेज का रिप्लाई नहीं किया था उस दिन। मैंने उस दिन के बाद से मैंने सारे वर्चुअली लोगों को डिलीट कर दिया था, केवल वही लोग रखे थे जो असली प्रोफाइल पिक्चर है, बाकी सब डीपी हैं। फिर मेरे को क्योंकि इंस्टीट्यूट ब्लैक लिस्ट हो जाता है ऐसे में, तो उनने कमर का बेल्ट बना के मनाली की बस में बिठा दिया। और लाइफ का सबसे ख़तरनाक ही पार्ट वही था, मनाली से दिल्ली की बस, क्योंकि रीढ़ की हड्डी टूटी है, तीन हेयर लाइन फ्रैक्चर है, बेल्ट से क्या असर होगा। जितने लोग थे उनने तो फिर भी कम्बलें रख दी थी, पर ठंड भी थी, पर बहुत दुख, तो दांत चिपक गए थे दर्द की वजह से ऐसे।
डॉक्टर के पास नहीं गए?
तो उन्होंने भी कहा यहाँ पे कुछ नहीं होगा, आपसे बेल्ट बांध के इनको भेज दीजिए अपने घर। हेयरलाइन फ्रैक्चर है, कोई बुराई नहीं है, पर वो हेयरलाइन फ्रैक्चर सफ़र में ख़राब हो गए थे मेरे, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि मुझे बैग नहीं उठाना है, मेरा बैग तो मुझे ही उठाना है, ऑलरेडी आपकी रीढ़ की हड्डी टूटी है, कौन आपका बैग उठाएगा। ये चीज़ें यहाँ आने के जब एम आर आई हुआ तब पता चला कि हेयरलाइन फ्रैक्चर जो थे बढ़ इसलिए गए क्योंकि मैंने खुद का बैग खुद उठाया, और तीन बैग थे, एक दो हाथ के एक पीछे का, और बेल्ट बना था, लगा दर्द हो रहा है, सिर्फ हेयरलाइन फ्रैक्चर है, आपको नहीं बताया गया वहाँ की हेयरलाइन फ्रैक्चर में भी वो बढ़ जाता है यदि आप उठा लोगे तो, वो दुख रहा है, दर्द हो रहा है। फिर यहाँ भोपाल पहुँची ट्रेन से, दो, दो रातों का पूरा सफ़र दर्द में। फिर यहाँ पहुँचने के बाद कोई नहीं आया, तो उस समय स्टेशन पे खड़ी थी मैं, तो दो मन कर रहा था कि क्या कहूँ, पर सब कुछ ख़त्म हो गया जीवन में, शून्य पे खड़ी हूँ। पहली बार जीवन में ऊपर वाले को कोसा था कि नौकरी पैसा कुछ नहीं है, शरीर था वो भी तोड़ दिया है, इससे ज़्यादा क्या लोगे तुम अब भगवान, ऐसा मैंने बोला था गुस्से में थोड़ा सा प्रभु जी को।
और मेरे टीचर और उनकी वाइफ मेरे को लेने आए थे, जलज चतुर्वेदी सर और उनकी वाइफ, कोई नहीं आया था। तो सर आए, सर ने बोला क्या हुआ, मैं कहा सर ऐसा ऐसा हुआ। फिर वो ने कहा एम आर आई कराने चलते हैं, सिटी स्कैन में नहीं आया होगा। एम आर आई कराया तो पता चला कि मुझे जो मेरे फ्रैक्चर थे वो डैमेज हो गए सफ़र में, तो इसलिए मेरा सेंटर जो सेंटर वाला फ्रैक्चर है वो कभी कभी अभी भी दुखता है। तो जब हमने एम आर आई कराया तो उन्होंने फिर नौ महीने बेड रेस्ट बोला। फिर डॉक्टर आए, फिर उन्होंने बोला कि तुम तो लकी हो। तो मैं सर इसमें क्या लकी हो गया, क्योंकि मेरा टेलबोन का जो फ्रैक्चर है, जहाँ दो हमारे पैर जुड़ते हैं और हमारी मेरु रज्जु जुड़ती है, तो वहाँ जो मेरा फ्रैक्चर हुआ था यदि वो आधा इंच लेफ्ट साइड होता तो मेरा ये लेफ्ट लेग लाइफ टाइम के लिए पैरालाइज हो जाता। तो उन्होंने कहा कि ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जिनका इतनी सी माइनर से बच गई हो तुम, वरना कुछ व्हील चेयर पर बैठी होती तो क्या करती, तुमको सिर्फ अब नौ महीने बेड रेस्ट करना है, ये रिकवर हो जाएंगे, हेयर लाइन फ्रैक्चर इतने खतरनाक नहीं है। तो उन्होंने समझाया। फिर नौ महीने किसके घर जाऊँ, अपना खुद का घर तो अलाउ नहीं कर रहा। फिर टीचर लेकर गए थे उनके घर, और उस दिन मैंने एक महिला का अलग रूप देखा था कि महिला दुश्मन, जो बोलते हैं ना महिला महिला की दुश्मन होती है, मैं ताकत देखी थी। कोई व्यक्ति अपनी जवान लड़की को अपने घर नहीं लेके जाता। उस दिन मैंने समझा था कि कोई पुरुष भी किसी जवान लड़की की मदद तब तक नहीं कर सकता तो उसकी धर्मपत्नी ना चाहे। मैडम मुझको लेकर गई कि तुम हमारे घर पे रखो, मैं तुम्हारी केयर करूँगी। तो दूसरे का बच्चा कोई और लेके जा रहा है, वो मुझको नौ महीने अपने घर पे रखी हैं, जहाँ मतलब मेरे को बेल्ट बंधे थे पूरा ऊपर से लेके नीचे तक, अलग तरह अलग अलग तरह के तीन बेल्ट, और बहुत नेगेटिविटी आ गई थी। दूसरे के घर पे आप रहोगे तो लगता है ना, और कोई केयर कर रहा है आपकी, यदि वॉशरूम भी जाना तो आपको बेल बजाना है कि मैडम आके थोड़ा सहारा देके उठाएंगे, क्योंकि उठ नहीं सकते झटके से आप, क्योंकि हेयर लाइन बैक बोन में फ्रैक्चर है आपको, तो झटका बिल्कुल नहीं देना है। तो वो बहुत टफ टाइम रहा था। फिर उस समय मैंने आपके जैसे अच्छे लोगों के पॉडकास्ट जो होते थे वो स्टोरियाँ वो सुनती थी मैं, अच्छी किताबें पढ़ती थी। और उस टाइम मैडम ने बोला था नेगेटिविटी, क्योंकि चेहरे पे दिखता था डिप्रेशन मेरा, तो उन्होंने कहा था तुम अच्छा सुनोगी, अच्छा बोलोगी, अच्छा देखोगी, तब तुम आगे उठ के कुछ कर पाओगी, वरना कुछ नहीं करोगी। तो उस समय मैंने पहली बार मेरे जीवन में अच्छी अच्छी किताबें पढ़ी थी। पहले मैं किताबें पढ़ना पसंद नहीं करती थी। पहली किताब थी मेरी पंचतंत्र। <laughs> पंचतंत्र पहली बार पढ़ी थी। फिर अच्छी कहानियाँ सुनी थी, अच्छा बोलना सुना था, अच्छे गाने सीखे थे। फिर दो मूवीज़ ने लाइफ को चेंज कर दिया था, चक दे इंडिया और Manjhi the mountain man. Manjhi the mountain man ने तो बिल्कुल ही बदल दिया था कि जब तक वो बोलता है तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। मैं बोलती थी अब जब तक चढ़ूंगी नहीं तब तक छोड़ूंगी नहीं। फिर रिकवरी हो गई थी और नौ महीने बाद मैं फिर से Mount Everest के लिए ट्रेनिंग के लिए रेडी थी।
फिर आपने कहा दोबारा करना है?
हाँ, ऑफकोर्स करना है, तभी तो आज आपके सामने बैठी हूँ। <laughs>
नहीं, दैट इज़ ट्रू, बट पच्चीस लाख फिर से
हाँ,
वो कहाँ से अब देगा जब आप पहली बार नहीं कर पाए तो?
ये भी था मन में।
फिर?
पर चढ़ना तो था ही, सोच लिया था। वो ये था कि अब कहीं से भी हो जाएगा, पर भले ही मैं बूढ़े होने तक चढ़ूँ, पर मेरे को Mount Everest चढ़ना था। मेरा कोई और कुछ दिखता ही नहीं था मुझे उसके आगे। जब मैं नौ महीने बिस्तर से उठी थी तो मेरे को लग गया था कि अब एक ही चीज़ है Mount Everest, इसके अलावा कुछ नहीं दिख रहा। फिर ट्रेनिंग करने के लिए गई तो कोई कोच रेडी नहीं हो रहा था, क्योंकि तब भी मैं बहुत हेल्दी हो गई थी। जब बेड रेस्ट से आप उठते हो तो आप रुई की तरह हो जाते हो एकदम, बिल्कुल नाजुक नाजुक से। और बेल्ट बांध के दौड़ना था मुझे शुरुआत में, डॉक्टर ने बोला था, तो कोई रेडी नहीं था। फिर एक मेरे कोच साहब मुझको मिले जिन्होंने कहा कि मैं ट्रेनिंग कराऊंगा, बट मैं वो बहुत स्ट्रिक्ट कोच हैं एस के प्रसाद सर। मेरे से नहीं पूछो कि क्यों चार घंटे खड़ा हूँ, मेरे से नहीं पूछोगे कि क्यों चार बजे उठना है। मैंने फिर नौ महीने, मतलब नौ महीने उठने के बाद हर महीने बारह एक साल तक मैं कंटिन्यू सुबह चार बजे उनके साथ उठ के जाती थी। ग्राउंड पे एक चिड़िया नहीं होती थी तब जाती थी, ग्राउंड से जब सब लोग चले जाते थे तब आती थी। पहले पच्चीस लाख सोचे नहीं थे, पहले खुद को तैयार करना सोचा था मैंने। फोर्टी टू किलोमीटर मुझे फुल मैराथन करके सर को दिखाना था, तब वो कहते कि हाँ मैं Mount Everest के लिए रेडी हूँ। फिर हर दिन सुबह चार घंटे ट्रेनिंग, फिर दिन में ट्रेनिंग, फिर इवनिंग में अपना खुद का खाना बनाना, एक स्कूल में मैं नौकरी करती थी उस समय, वो करना, फिर मालिश करके सो जाना, फिर कोई त्यौहार नहीं मनाना, किसी से बात नहीं करना, फिर हर दिन सुबह चार घंटे शाम को चार घंटे ट्रेनिंग करना। फरवरी के मंथ में मैंने उनको forty two kilometre run full करके दिखाया था। मैं हर दिन दस किलोमीटर दौड़ती थी, हर सैटरडे इक्कीस किलोमीटर दौड़ती थी और वेट लेके हमेशा चलती थी। पैदल चलना मेरा नियम था। मैं बोल बोलना बोलना हंसना छूट गया था मेरा शायद। जैसी आपकी सुंदर सी दाढ़ी है तो मेरे बाल हुआ करते थे इतने छोटे छोटे, क्योंकि रनिंग की वजह से मुझे जुएँ वगैरह होने लगी थी पसीने की वजह से, क्योंकि मैं ध्यान नहीं दे पाती थी। तो मैंने अपने बाल बिल्कुल कटवा लिए थे और मैं किसी से बात नहीं करती थी। जो व्यक्ति मेरे को भटकाता था मैं उससे किसी से बात नहीं करती थी, और मुझको उस समय सिर्फ जो Mount Everest की बात करता था मैं उससे बात करती थी। तो
Firstly thank you for praising my दाढ़ी, <laughs> लेकिन मेरी दाढ़ी पे नहीं है podcast, but okay, and then you are ready, and then what?
Then twenty five lakh again, ये थोड़ा सा बट ज़्यादा नहीं लगा। उस समय ये था कि जब सात सौ मीटर तक कर गई है लड़की कर लेगी। तो जब आप सोचते हो ना कि पहली असफलता, आप ही कहते हैं कि पहली असफलता मिलने के बाद ये समझ आएगा लोग ज़्यादा भरोसा करेंगे। जब उसने इतना कर लिया तो वो कर ही सकता है, छोटे से बच्चा है। जो लोग वही करते पहले असफलता पर ही छोड़ देते हैं।
And then what happened in the last summit climb?
Then same to दो महीने का एक्सपीडिशन, ट्रेनिंग, सब कुछ अच्छा, और फाइनली बाईस मई सुबह पाँच बजे minus fifty two degree temperature, जहाँ चंद सेकंड के लिए ग्लव्स निकालोगे तो उंगलियाँ कट पड़ जाएंगी, कट करनी पड़ेंगी। उस टेम्परेचर पे मैं सभी हडल्स को पार करने के बाद आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर के ऊपर इंडिया का फ्लैग लेके खड़ी थी।
Wow. Wow. What's the feeling then?
जैसे शून्य में पहुंच गए, कि कुछ लग ही नहीं रहा था मुझको तो अच्छा ना बुरा कुछ नहीं मतलब अलग इससे ऊपर या तो आसमान है या भगवान है मैं सबसे ऊपर वाली जगह पे हूँ जहाँ से सारे माउंटेन्स छोटे छोटे नज़र आते हैं।
पेन थकान सब गायब।
दुनिया गोल है वहाँ से कर्व बनता हुआ दिखता है आपको।
रियली?
आप अब जब सेल्फी लेते हो तो आपको कर्व दिखता है ऐसा गोल।
सेल्फी लेते हो? सेल्फी लेते लोग एवरेस्ट पे?
मतलब हम लोग सेल्फी यस लेते हैं। आप ऐसे ऐसे करके देखते हो।
जम रही हाथ नहीं सेल्फी कैसे लेते हो?
हम लोगों के पास तीन थर्टी सेकंड होते हैं सिर्फ फोटोग्राफ्स क्लिक करने के क्योंकि क्योंकि हम जो हमारी बैटरी को हमेशा हार्ट के पास लेके जाते हैं रख के क्योंकि उसी समय चला सकते हैं कैमरे को।
थर्टी सेकेंड्स। अच्छा वो फ़ोन की बैटरी चलती नहीं है?
नहीं है प्रॉपर बहुत अच्छा कैमरा या अच्छी चीज़ें ही आपको यूज़ करनी होगी वो भी तुरंत ख़त्म हो जाएगा। आपको थ्री सिक्सटी डिग्री का एक वीडियो बनाना है पिक्चर क्लिक करना है आपके शेरपा के साथ भी आपको फ़ोटो लेना है तब हम लोग यही साली सेल्फी वाला उपयोग करते हैं शेरपा और ख़ुद का फ़ोटो आना चाहिए ना तब ऐसे लेते हैं वो कर्व दिखता है। सो वो डिफरेंट मोमेंट होता है कि मैं जब फ्लैग के साथ
और वो इंडिया के फ्लैग के साथ हाँ वो शेरपा ने ली फ़ोटो फिर।
शेरपा ने ली फिर फ़ोटो
अगर शेरपा फ़ोटो को हाँ हाँ हाँ।
एक दूसरे की फ़ोटो लेते हैं और twenty five twenty four minute थी मैं वहाँ पे चौबीस मिनट बिताए थे मैंने Mount Everest के ऊपर। तो वो मेरे जीवन के सबसे कीमती है क्योंकि मैं पाँच बजे पहुँची थी एग्जैक्ट फाइव ओ क्लॉक तो उस समय भोर हो रही थी तो पूरा आसमान ऐसा सतरंगी से दिख रहा था। और मेरा शेरपा मतलब और मैं हम दोनों एकदम ऐसे गले लगे थे दाई हमने कर दिखाया। फिर दोनों ने अपनी अपनी कंट्री का फ्लैग लिया उन्होंने नेपाली फ्लैग लिया मैंने इंडिया का फ्लैग लिया हमने पिक्चर क्लिक किया और अलग ही फील हो रहा था। मतलब मैं आज भी बोलती हूँ तो मेरे रोम रोम खड़े हो जाते हैं। मैं फिर से महसूस करती हूँ कि मैं टॉप द वर्ल्ड पहुँच चुकी हूँ।
मैं सुन के लग रहा है मुझे। मुझे सुन के ऐसे लग रहा है कि मैंने चढ़ लिया।
सो डिफरेंट फीलिंग पर आना इजी नहीं होता पहाड़ से। जितना चढ़ना इजी हो उतना आना कठिन ही है।
हाँ दे से दैट कि और स्पेशली तब आप ओवर कॉन्फिडेंट हो अब अब तो हमने कर लिया ये वो। सो आप कह रहे हो उतराई मैंने भी सुना है कि बहुत मुश्किल होती है। And like you you are actually tired आप उस टाइम एक हाई आ गया है आपको कि आप चढ़ लिए पर actually you are tired and you have to be very careful तो वो किया फिर।
uh, सबसे ज़्यादा डेथ भी इसी टाइम होती है। जो क्लाइमरों की आपको डेड बॉडी स्कैम फोर में दिखती है उसका रीज़न ही सबसे ज़्यादा होता है कि आते टाइम सबसे ज़्यादा डेथ होती है क्लाइमर्स की। एक तो ऑक्सीजन सबसे जल्दी ख़त्म होता है बॉडी साथ नहीं दे रही होती है साथ बिल्कुल भी तैयार नहीं होते शेरपा और हम दोनों बिछड़ भी सकते हैं लोगों को स्नो ब्लाइंडनेस हो जाता है आते टाइम तो वही मेरे साथ हुआ था धक्का मुक्की में क्योंकि रास्ता एक ही है।
धक्का मुक्की।
रास्ता एक ही है ना सर तो वो लोग जो चढ़ना है उनको तो वो पार करके जाएंगे अपना अपना कैराबिनर लगाएंगे फिर पार करेंगे फिर वो इधर आएंगे। तो धक्का मुक्की में क्या हुआ था कि मेरा आ, सिर पे किसी का हाथ गया तो जो मेरा हेलमेट था उसी में एक गोप्रो लगा हुआ था और मेरा सन ग्लासेस ऐसे लगा हुआ था तो वो गिर गया। तो यहाँ चश्मा गिर जाएगा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऊपर चश्मा गिर गया क्योंकि सूरज की किरणें बर्फ़ पर रिफ्लेक्ट होकर आपकी रेटिना पे आती है तो वो रेटिना को झुलसा देती है तो उसकी वजह से स्नो ब्लाइंडनेस हो जाता है। सो मेरे साथ वही हुआ। मेरा चश्मा गिरने के बाद हम लोग आधे घंटे के बाद मेरे को स्नो ब्लाइंडनेस हो गया सात सौ मिनट के बाद।
स्नो ब्लाइंडनेस मतलब आपकी आंखें बड़ी बड़ी फूल जाना, उसमें से बहुत तेज़ पानी निकलना और कांटे नुमा चुभना। तो जैसे आप अंधेरे कमरे से ऊपर से नीचे आओगे तो कैसा टपले मारोगे, तो सेम वही मेरे साथ था कि ईजी नहीं था आना, बहुत मुश्किल था। दाई ने बोला कि लोग सेफ्टी निकल जाएंगे, बहनी रोप को पकड़ के चलना वरना लोग छोड़ जाएंगे। तो वो पकड़े पकड़े आना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट था। और जो जान दाई ने बोला था, दाई मतलब शेरपा दाई मेरे, कि जितनी तुम्हारे पैरों में जान है बहनी उतनी पूरी लगा देना तुम। तो मैंने वही किया था, पूरे जम जम के पैर मार के मैं आ रही थी। और क्योंकि तेज़ नहीं चल पा रहे थे और लिमिटेड ऑक्सीजन था, वो ख़त्म भी हो सकता था, और वही हुआ। हम लोगों के पास बहुत कम ऑक्सीजन बची और हम लोग जब पहुँचे तक रात हो गई थी, कैंप फोर पहुँचे तब। ताई ने बोला अब हमको मजबूरी में यहाँ रुकना पड़ेगा, हम जा नहीं सकते हैं क्योंकि उनकी भी टॉर्च प्रॉपर जल नहीं रही है। तो हम कैंप फोर में रुके जहाँ नहीं रुकते हैं लोग, वहाँ मर जाते हैं क्योंकि वहाँ इतनी बॉडी एडजस्ट हो जाती है। जैसे मैं और मेरा दाई रात भर सोए वहाँ पे, तो दाई रात में चेक कर रहा था हिला हिला के। जब मैंने अर्ली मॉर्निंग पूछा तो दाई पूछ रहे थे मैं चेक कर रहा था तुम मरी तो नहीं हो, क्योंकि क्लाइंबर थकने के बाद सबसे मीठी मौत पहाड़ों पे होती है, सबसे मीठी मौत। आप इतना एग्जॉस्ट हो चुके थे कि आपको पता नहीं होता है, और ऑक्सीजन कब ख़त्म हो जाती है वो भी आपको पता नहीं होता। तो वो चेक करते रहते थे कितना बचा कितना बचा सिलेंडर में। हम लोग रात रुकने का मतलब ये था कि स्नो ब्लाइंडनेस कभी कभी एक दिन की होती है तब आपकी रोशनी आ सकती है, एक दिन में, कभी चार दिन की होती है और कभी लाइफ टाइम की होती है, आपकी रोशनी नहीं आएगी। तो हमें ये नहीं पता था कि मेरी रेटिना कितनी झुलसी है, कितने दिन के लिए आंखों की रोशनी गई है। हमें लगा था अर्ली मॉर्निंग आ जाएगी, पर मुझे नहीं आई। तो दाई ने बोला कि चलना तो पड़ेगा बहनी, वरना यहीं मर जाएंगे, बहुत कम ऑक्सीजन बची है। और हम लोग चले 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 चले, और एक पॉइंट के बाद जो डर था वही हुआ, मेरा ऑक्सीजन ख़त्म हो गया और लोग मेरे को क्रॉस करके जाने लगे क्योंकि मैं मर सकती थी उस समय। मेरा शेरपा उसका मास्क उतार के बार बार मेरे उस पर रख रहा था कि मेरा बहनी मरने वाला है, किसी के पास बचा हुआ ऑक्सीजन हो तो दे दो। तो आ, कोई नहीं देता वहाँ पे ऑक्सीजन, सबके पास लिमिटेड ऑक्सीजन होती है, पर सब पा, पार करके जा रहे हैं कि आप नीचे आ जाओ, हम दे देंगे हम दे देंगे। बट फाइनली मेरा शेरपा का दोस्त वहाँ से गुजरा, लाकपा दाई, उसने बोला कि मेरा क्लाइंट ऊपर मर गया है, उसका ऑक्सीजन मेरे पास है, मैं देता हूँ। और लाकपा दाई ने फिर ऑक्सीजन चेंज करी और मेरे को मेरी ज़िंदगी की सबसे कीमती और गहरी सांस मिली। जब मुझे ऑक्सीजन नहीं आई थी तो मुझको महसूस हो रहा था कि मैं मरने वाली हूँ। मैंने दाई को ऐसा इशारा कर दिया था, गले की पूरी नसें खिंच रही थी, नाभि के पास सब कुछ इकट्ठा हो रहा था और ऐसा लग रहा था बॉडी से लिक्विड निकलना शुरू हो जाता है, आपके कान से, रोम छिद्र से, सबसे ऐसा लगता है फटने वाली है बॉडी जो, क्योंकि सांस नहीं आ रही है आपको। तो मुझको भी ऐसे ही था, बट लाकपा दाई ने सिलेंडर चेंज किया और मैं और मेरा दाई,
एक मरे हुए क्लाइंबर का सिलेंडर लेके अगर वो ना होता तो शायद आप भी मर जाते।
ऑफ कोर्स मैं शायद नहीं होती अभी आपके सामने। <laughs> शायद मैं नहीं होती।
समवन हैड डाइड रिसेंटली, तो उसका सिलेंडर था, तो उसके शेर मैंने कहा ये ले लो भाई।
वो भी मेरा दाई का दोस्त निकला वो। मेरा दाई को वो मास्क उतारा था तो उसने चेहरा देखा कि ये तो अपना ही दोस्त है। वो मेरा मेरा क्लाइंट ऊपर मर गया, उसका ऑक्सीजन बचा हुआ मैं लेकर आ रही हूँ। फिर हम लोग, मैं और मेरा दाई गए, फिर हम लोग पहुँचे।
हाँ।
फिर जब ज़िंदा पहुँची थी कैंप टू, तब ऐसा लगा था कि कैसे आ गई, मेरे को यकीन नहीं हो रहा था।
And then you came back, came back to India, came back to Madhya Pradesh.
Kathmandu. मैंने सबसे पहला प्रश्न मेरे शेरपा से ये पूछा था कि दाई सब छोड़ के भाग जाते हैं पहाड़ पे, सारे शेरपा छोड़ के भाग जाते हैं कि आप क्यों नहीं छोड़ के भागे? सबसे ज़्यादा मौत इसीलिए अधिकतर क्लाइंबरों के साथ यही होता है, शेरपा छोड़ के भाग जाते हैं क्योंकि उनके पास लिमिटेड ऑक्सीजन होती है, उनको भी तो बाल बच्चे हैं।
अच्छा, he could have left you and gone.
मेरे शेरपा दाई वहीं बैठे रहे, जो तीन मिनट का टाइम था, कोई भी भाग जाता है इतने टाइम में, वो ऑक्सीजन मास्क उतार रहे फिर लगा रहे फिर लगा रहे, उनके पास भी तो ख़त्म हो सकता था। बोले बहनी हमसे सब गंदा बर्ताव करते हैं। पहली बार मेरे जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति आया था, क्योंकि मैं लड्डू लेकर गई थी बेस कैम्प में, तो मैं अपना सामान सबको बांटती थी खाने का कि आप भी ले लो, आप भी ले लो। मैंने कभी उनको नौकर की तरह ट्रीट ही नहीं किया।
Hmm.
तो बोले तुम मर रहा था, वैसा लग रहा था कि मेरा बच्चा मर रहा है, कैसे मैं ऐसे मरते हुए देख सकता हूँ, इसलिए मैं पूछ रहा था, अपनी लास्ट कोशिश तक कर रहा था और वो कामयाब हुई थी। तो आज तक मेरा और मेरा शेरपा का जुड़ाव ऐसा है कि मैं उनके बच्चों की फ़ीस भरती हूँ हमेशा। मैंने कहा था कि उनके एजुकेशन का कर सकती हूँ, मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती। तो दाई और मेरा बॉन्ड ऐसा बना तब से। फिर अस्पताल जब पहुँचे तो चार दिन बाद मेरी आंखों की रोशनी आई। तो मैंने जब देखा जिस रूम में मुझको रुकाया गया था उसमें एक एक ना दर्पण था, घुप काला अंधेरा कमरा था। मुझे लगा कि ये स्नो ब्लाइंडनेस वाले लोग, लोगों का रूम ऐसे होता है। मुझे पता चला कि मैं मेंटल मेंटल हॉस्पिटल का एक रूम था उसके अंदर थी।
Wow.
<laughs> बट वो मेरे लिए अलग अनुभव था। फिर मेरी आंखों की रोशनी आई, हमने पता किया कि कौन व्यक्ति थे जिनने हमको सिलेंडर दिया था। हम उनको थैंक यू बोलने जाते हैं और उनके शेरपा को टिप देते हैं। खाली सिलेंडर भी देना पड़ता है क्योंकि वो भी पचास हज़ार का आता है खाली सिलेंडर, तो ना वो शेरपा कहाँ से भरेगा। तो हमने कंपनी पता करी, फिर लाखपा दाई को ढूंढा, लाखपा दाई को टिप दी, उनको पैसा दिया, उन्होंने कहा वो क्लाइंट यही है, उसका बीवी मरा है, आप उससे मिल लो। हम जब मिलने गए तो हमने देखा कि वो तो शरद कुलकर्णी सर हैं, वो इंडियन क्लाइंबर है जिनसे हम मिले थे और उनकी वाइफ थी अंजलि कुलकर्णी मैम। आप ही के मुंबई के दो क्लाइंबर थे, हस्बैंड वाइफ, जो ओल्ड मतलब फिफ्टी थ्री फिफ्टी प्लस की उम्र में Mount Everest पे गए थे। उनकी वाइफ की डेथ Mount Everest पे हो गई थी। उनका बचा हुआ सिलेंडर मुझे मिला था और ये चीज़ें मुझको बेस के मतलब वहाँ पे काठमांडू के अस्पताल में पता चली।
Wow.
आज भी जो शरद कुलकर्णी बाबा है वो मेरे को बेटी मानते हैं। वो कहते, उनने किताब लिखी है मराठी इंग्लिश में और उन्होंने डॉक्यूमेंट्री बनाई है, डॉक्यूमेंट्री मूवी, आप देखिएगा। उसमें जिक्र किया उनने कि मैं जब जब मेघा के कंठ को देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि अंजलि की सांसें मेघा के अंदर चल रही हैं। उन्होंने यहाँ थाने की एक जगह है, वहाँ का चौराहे का नाम भी अंजलि कुलकर्णी जी के नाम से है। मैं कभी थाने आती हूँ तो मैं वहाँ जाती हूँ और मुझे मुझे भी ऐसा लगता है कि मेरी सांसें बहुत बहुत कीमती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये कनेक्शन देखिए, वो फॉरेन क्लाइंबर हो सकता था, अंजलि मैम का क्लाइंबर, उनकी डेथ होना, उनका शेरपा का ऑक्सीजन मुझे देना, ये क्या था, कोई तो अलग है।
Hmm, it's a miracle.
तो फिर आने के बाद जब मैं वापस आई तो पापा को सब लोग कंधे पे लेके घूम रहे थे, सेलिब्रेट हो रहा था, उत्सव मन रहा था, मध्य प्रदेश की कैबिनेट में सम्मान हुआ, ये सबसे बेमा सब अलग लगा मुझे। मुझे सबसे सही लगता है जब हज़ारों बच्चियों के पापा, मम्मी और बच्चियाँ कॉल करके बोलती हैं कि दीदी हम हमारा हम हमारा Mount Everest चढ़ेंगे।
हाँ, wow, that was quite a journey. और इसी वजह से हम काफ़ी देर से बातें भी कर रहे हैं, तो क्या सीख देंगे आप लोगों को जो लाइफ में कुछ बनना चाहते हैं मेघा, चाहे क्लाइंबर, चाहे राइटर, चाहे बिजनेस, चाहे स्कूबा डाइवर जो आप कराते हो, या even like, like I said जो चार्टर्ड अकाउंटेंट, चाहे लॉयर, चाहे डॉक्टर, कुछ भी। एंड इट्स हार्ड, इंडिया में तो बहुत मुश्किल है, ये सारी चीज़ें मुश्किल है। एंड आपने one of the hardest things in life करी है और with very hard background, and उसमें फेल भी हुए और फिर दोबारा किया है और बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। इन सब का अगर आप आपके छोटे भाई बहन यहाँ देख रहे होते हैं, सारे वही देख रहे हैं, उन्हें क्या बोलोगे, कैसे करना है?
एक, एक लाइन में तो इजी है कि मैंने मेरा Mount Everest सबमिट किया और मैं उसके लिए रुकी नहीं। आपका Mount Everest अलग होगा, आपको उसको जब तक आप फ़तह नहीं कर लोगे तब तक रुकना नहीं। पर एक Mount Everest सबमिट करने के बाद भी आपको रुकना नहीं है कि लाइफ में वही कर लिया उसका गुणगान करते रहें। मैं उसके बाद टेक्निकल स्कूबा डाइविंग की, फाइव कॉन्टिनेंट के हाईएस्ट माउंटेन सबमिट किए। अब मैं लोगों को इंस्पायर करती हूँ। तो आपकी जिस भी चीज़ की आप जर्नी पार करो, जैसे आप राइटर हो, आपको देख के कई बच्चे राइटर बन रहे हैं अब, क्योंकि आपने एक अपनी जर्नी अचीव करने के बाद आपको कई बच्चों को ज्ञान दे रहे हैं। आज आप दूसरों की लाइफ में एक इम्प्लीमेंट मतलब एक चीज़ देने के लिए बहुत सारी चीज़ें आप इतनी मेहनत कर रहे हैं ताकि उनकी लाइफ अच्छी हो। आपकी लाइफ ऐसी होनी चाहिए कि और लोग उससे प्रेरणा ले, वो भी अच्छे वाले जीवन की। और आ, कुछ भी कर सकते हो आप, शायद दुनिया को बदल सकते हो।
हम्म, लेकिन जब निराशा आए, फेलियर आए, डाउट आए, ज़िल्लत आए, जो सब आए आपके पास, तो कैसे अपने आप को संभालना है,
कैसे संभालना है?
कैसे संभालना है? क्योंकि ये सब आती है चीज़ें तो लोग अपने आप को संभाल नहीं पाते, डिप्रेशन में जाते हैं, क्विट करते हैं, कठिन कठिन मतलब गलत कदम उठाते हैं। कैसे अपने आप को कहना है नहीं यार हो जाएगा एक दिन, या कैसे कैसे how did you do it?
पहले तो सुसाइड तो कभी करना ही नहीं है। पर ज़िंदगी का हर पहाड़ वही है। ज़िंदगी रही तो दोबारा कर लेंगे, ज़िंदगी नहीं रही तो कोई पहाड़ नहीं चढ़ पाओगे, किसी भी जीव, जीवन का कोई पहाड़ नहीं चढ़ पाओगे।
ज़िल्लत आए तो हमेशा ये सोचना कि लोग तो बोलेंगे, कुछ भी करो तब भी बोलेंगे, उन्हें सुनो ही मत, वही लोग बाद में ताली बजाएंगे। कठिनाई आए, डिप्रेशन आए तो वो तो आता है, सबकी लाइफ में अलग अलग टाइम पे आता है, और वो तो नेच ये समझ लीजिए कि आएगा लाइफ में, किसी ना किसी को कभी ना कभी अलग अलग रूप में, अलग अलग रूप में फील हो जाएगा। तो लाइफ का पार्ट है वो, उसको साथ लेके चलना है, वरना लाइफ बोरिंग हो जाएगी। सब कुछ अच्छा अच्छा चलेगा, ज़्यादा खुशी खुशी रहेगी तो कैसे। बट वापस लौट के करोगे क्या? जो कर रहे हो उसको कंप्लीट ज़रूर करना, चाहे कुछ भी हो जाए। यदि आपने शुरू किया है तो ख़त्म भी आपको करना है, कोई और नहीं आएगा, वरना जीवन भर आप उस गिला, गिल्ट और अधूरी चीज़ को ही देखते रहोगे। तो यंग जनरेशन के जितने लोगों को मैं कहूँगी, पहले तो मोबाइल्स की रील देखना बंद कर दें, फालतू वाली, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा समय बर्बाद होता है। हमें नहीं पता होता, हम हमारे जीवन का सबसे कीमती समय अंगूठे को ऐसे करने में निकाल देते हैं। मैं बहुत कम रील्स देखती हूँ। मैं फ़ोन देखने से पहले लिस्ट बनाती हूँ कि मैंने फ़ोन को खोलना क्यों है, क्योंकि मैं भी हूँ आपके जैसी हूँ, मैं भी कुछ समय पहले खो जाती थी उसमें। तो मैं पहले प्राथमिक काम करती हूँ, उसके बाद डिसाइड करती हूँ। तो हमारा जीवन का कीमती समय है, आप डेली चार्ट बनाएं अपने सुबह के दिन का, नॉर्मल काम, प्राथमिक काम करने का। और आपका जीवन केवल डेली रूटीन के काम करने के लिए नहीं हुआ है, कुछ तो मकसद है। मैंने अपना मकसद ढूंढा था, आप अपना मकसद ढूंढिएगा और अपना Mount Everest फतह कीजिएगा।
Very nice, very nicely put. कैसे लगा आपको यहाँ आना?
मुझे बहुत अच्छा लगा ढेर सारी आपसे बातें करके, ढेर सारे लोगों तक आपकी बातें पहुँचा के। और आप इतने अच्छे खुद वक्ता हैं, पर उससे अच्छे इतने अच्छे श्रोता हैं, ये जान करके भी मुझे बहुत
आपकी हिंदी बहुत ही अच्छी है। <laughs> आई लव्ड इट. श्रोता <laughs> वेरी नाइस। नहीं नहीं, मैं ये one of the reason of course लोगों को सिखाने के लिए और वो, पर मैं भी एक बेटर लिसनर बनना चाहता हूँ, ज़्यादा बेटर, मतलब लोग मुझे सिर्फ बोलना नहीं चाहता, सुनने की भी क्षमता होनी चाहिए, और सुनने में एक्चुअली बहुत सीखने को मिलता है। दे दैट आई रियलाइज, आप बोल रहे हो तो सीख नहीं रहे, पर तो आज से आपसे मैंने बहुत सीखा है, और बहुत मज़ेदार भी लगा आपसे बातें करके, and it was a great experience. आप सबसे अलग हो गेस्ट अब तक के मेरे इस पे, um, इस काउच पे, just to let you know, बहुत बड़े बड़े लोग आ चुके हैं, um, बड़ी बड़ी कंपनियां शुरू की हैं, uh, मतलब founder of companies of thirty forty thousand crores वाले, पर मेरे लिए जो आपने अचीव किया है वो भी उससे कोई कम नहीं है।
Thank you sir, thank you.
सो, And आपने जो प्रेरणा दिया है लोगों को, इंस्पिरेशन दिया है, यहाँ भी दोगे। दोस्तों, आपको जैसा भी ये लगा, अच्छा लगा बुरा लगा जो भी है, कमेंट डालो, मेघा ज़रूर पढ़ेंगी, दैट्स अ प्रॉमिस। और मेघा रिप्लाई भी करेंगी, जो, जो ऐसा कमेंट होगा जो उनको मन करेगा रिप्लाई करने का, तो some comment she will reply to as well. और अगर आप कमेंट करते हो मेरे चैनल पे तो इस, इस वीडियो को और मेरे चैनल को सपोर्ट मिलता है। जो आप जानते हो फालतू कंटेंट बहुत है, तो मैं अच्छा कंटेंट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर उसको सपोर्ट चाहिए, वो आप लोग ही कर सकते हो। तो कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिए, व्हाट्सएप पे अपने ग्रुप्स पे भेज दीजिए ये वीडियो, ना जाने कहाँ किसको छू जाए, किसकी हेल्प हो जाए, right. Thank you so much guys for listening. ये था Deeptalk Megha Parmar के साथ। Thank you, take care.